ओम श्री परमात्मने नमः। सभी भक्तगणों को नमस्कार। मेरा नरेंद्र कुमार कथावाचक की ओर से आज हम नवरात्रि की पवित्र दिवस पर हम पाठ करने जा रहे हैं श्री दुर्गा सप्तशती का हिंदी में पाठ। यह उन भक्तगणों को मदद करेगा जो स्वयं इतना समय तक बैठकर पढ़ नहीं सकते, चाहे विजन के प्रॉब्लम या उनकी आसन सिद्धि नहीं है, इतना देर तक वो बैठ नहीं सकते किसी भी कारण से, तो वह सुन लें इसे, देख लें उसे, जिस किसी भी सुविधाजनक स्थिति में रहें। ऐसा माना जाता है कि जितना पढ़ने से लाभ है लगभग उतना ही श्रवण से भी लाभ होगा। तो यह भक्तगणों को दुर्गा सप्तशती का पूर्णतः लगभग लाभ मिल जाए, इस दृष्टिकोण से मैं आप सबों को समर्पित करता हूं। मैं इस वीडियो में आगे बढ़ूं इससे पहले आप सभी भक्तगणों से विनम्र निवेदन मैं करता हूं, आप इस चैनल को अवश्य ही सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें और आप अब हमारे साथ जुड़ जाएं। भारतीय संस्कृति का कोई भी प्रेमी आज दुर्गातिनाशिनी शक्ति पराम्बा भगवती दुर्गा दुर्गा एवं उनकी उपासना के लिए सर्वोत्तम और सर्वमान्य ग्रंथ रत्न दुर्गा सप्तशती से अपरिचित नहीं है। यह एक आशीर्वादात्मक ग्रंथ रत्न है। आज तक न जाने कितने भक्त इस ग्रंथ के द्वारा भगवती की उपासना करके अपने मनोरथ सिद्ध कर चुके हैं। इस ग्रंथ के नित्य पाठ से जहां समस्त कामनाओं को सिद्ध किया जा सकता है, वहीं भगवती की कृपा और मुक्ति भी सहज ही प्राप्त की जा सकती है। इसीलिए प्रत्येक श्रद्धालु, चाहे वह किसी भी देश, वेश, मत, संप्रदाय से संबंधित क्यों न हो, दुर्गा सप्तशती का आश्रय ग्रहण कर सकता है। श्रद्धालु भक्तों के कल्याणार्थ यह पुस्तक गीता प्रेस ने लिखा है। यह दिव्य ग्रंथ है जिसका मैं पाठ कर रहा हूं, जिसका केवल मूल हिंदी अनुवाद यहां मैं करूंगा और इसी परंपरा से संस्कृत ज्ञान से अनभिज्ञ जो लोग हैं, जो पढ़ नहीं सकते, समझ नहीं सकते, उन दर्शकों की सुविधा को ध्यान में रखकर यह भगवती की कृपा से इस सुंदर जो इतिहास है दुर्गा सप्तशती का हिंदी में मैं आप सबों के पास समक्ष ये कर रहा हूं।
समर्पित कर रहा हूं। इसमें हम देखेंगे प्रमुखतः इसकी सप्तश्लोकी दुर्गा देखेंगे, श्री दुर्गा स्तोत्र अस्नाम स्त्रोत देखेंगे और पाठ विधि क्या है इसे भी शॉर्टकट में देख लेंगे, जिसके तहत देवी कवच, अर्गला स्त्रोत, कीलक, वेदोक्त रात्रि सूत्र, तंत्रोक्त रात्रि सूत्र, श्रीदेव्यर्थार्थ शीर्ष नरवान विधि, सप्तशती न्यास और दुर्गा सप्तशती का तेरहों अध्याय हिंदी में देखेंगे। इसके साथ ही हम प्रयास करेंगे कि क्षमा प्रार्थना, आरती आदि भी विषयों को मैं ज़्यादा से ज़्यादा कवर कर लूं। हालांकि हमारे पास समय की थोड़ी कमी है, पर माँ भगवती से हम देखते हैं कि कितना समय हमें देते हैं और कितना आगे तक मैं जा पाता हूं। तो प्रारंभ करते हैं सप्तश्लोकी दुर्गा से। शिवजी बोले, हे देवी, तुम भक्तों के लिए सुलभ हो और समस्त कर्मों का विधान करने वाली हो। कलयुग में कामनाओं की सिद्धि हेतु यदि कोई उपाय हो तो उसे अपनी वाणी द्वारा सम्यक रूप से व्यक्त करो। देवी ने कहा, हे देव, आपका मेरे ऊपर बहुत स्नेह है। कलयुग में समस्त कामनाओं को सिद्ध करने वाला जो साधन है वह बतलाऊंगी, सुन। उसका नाम है अंबा स्तुति। ओम। इस दुर्गा सप्तशती श्लोक की स्त्रोत मंत्र के नारायण ऋषि हैं, अनुष्ट छंद हैं, श्री महाकाली, महालक्ष्मी और महासरस्वती देवता हैं। श्री दुर्गा की प्रसन्नता के लिए सप्तश्लोकी की दुर्गा पाठ में इसका विनियोग किया जाता है। वे भगवती महामाया देवी ज्ञानियों के भी चित्त को बलपूर्वक खींचकर मोह में डाल देती हैं। माँ दुर्गे आप स्मरण करने पर सब प्राणियों का भय हर लेती हैं और स्वस्थ पुरुषों द्वारा चिंतन करने पर उन्हें परम कल्याणमयी बुद्धि प्रदान करती हैं। दुख, दरिद्रता और भय हरने वाली देवी, आपके सिवा दूसरा कौन है जिसका चित्त सबका उपकार करने के लिए सदा ही दयार्थ रहता हो। नारायणी, तुम सब प्रकार का मंगल प्रदान करने वाली मंगलमयी हो, कल्याणदायी शिवा हो, सब पुरुषार्थों को सिद्ध करने वाली शरणागत वत्सल्या, तीन नेत्रों वाली एवं गौरी हो। तुम्हें नमस्कार है। शरण में आए हुए दीनों एवं पीड़ितों की रक्षा में संलग्न रहने वाली तथा सबकी पीड़ा दूर करने वाली नारायणी देवी, तुम्हें नमस्कार है।
सर्वस्वरूपा सर्वेश्वरी तथा सब प्रकार की शक्तियों से संपन्न दिव्य रूपा दुर्गे देवी, सब भयों से हमारी रक्षा करो, तुम्हें नमस्कार है। देवी, तुम प्रसन्न होने पर सब रोगों को नष्ट कर देती है और कुपित होने पर मनोवांछित सभी कामनाओं का नाश कर देती हो। जो लोग तुम्हारी शरण में आ चुके हैं उन पर विपत्ति तो आती ही नहीं। तुम्हारी शरण में गए हुए मनुष्य दूसरों के शरण देने वाले हो जाते हैं। सर्वेश्वरी, तुम इसी प्रकार तीनों लोकों की समस्त बाधाओं को शांत करो और हमारे शत्रुओं का नाश करती रहो। ओम दुर्गाय नमः। श्री दुर्गाष्टोत्तर सतनाम स्तोत्र अब मैं बोलने जा रहा हूं। शंकर जी पार्वती जी से कहते हैं, कमला ने अब मैं अष्टात्तोत्तर नाम का वर्णन करता हूं, सुनो, जिसके प्रसाद पाठ या श्रवण मात्र से परम साध्वी भगवती दुर्गा प्रसन्न हो जाती हैं। ओम सती साध्वी भवप्रीता, भगवान शिव पर प्रीति रखने वाली, भवानी भवमोचनी, संसार बंधन से मुक्त करने वाली, आर्या दुर्गा जया आद्या त्रिनेत्रा शूलधारिणी पिनाकधारिणी चित्रा चंड घंटा प्रचंड स्वर से घंटानाद करने वाली, महातपा भारी तपस्या करने वाली, मनः मनन शक्ति बुद्धि बोध शक्ति, अहंकारा अहंता का आश्रय, चित्त रूपा चिता चिति चेतना, सर्व मंत्रमयी सत्ता सत्य स्वरूपा सत्यानंद स्वरूपिणी, अनंता जिनके स्वरूप का कहीं अंत नहीं, भाविनी सबको उत्पन्न करने वाली, भाव्या भावना एवं ध्यान करने योग्य, भव्या कल्याण रूपा, अभव्या जिससे बढ़कर भव्य कहीं है नहीं, सदागति सांभवी शिवप्रिया देवमाता चिंता रत्नप्रिया सर्वविद्या दक्ष कन्या दक्ष यज्ञ विनाशिनी, अपर्णा तपस्या के समय पत्ते को भी न खाने वाली, अनेक वर्णा अनेक रंगों वाली, पाटला लाल लाल रंग वाली, पाटलावती गुलाब के फूल या लाल फूल धारण करने वाली, पटांबर पर, परिधाना रेशमी वस्त्र पहनने वाली, कलम कुंजी किनी मधुर ध्वनि करने वाली, मंजीर को धारण करने करके प्रसन्न रहने वाली, अमेक वृक्कमा असीम पराक्रम करने वाली, क्रूरा दैत्यों के प्रति कठोर, सुंदरी सुर सुंदरी, वन दुर्गा, मातंगी, मातंग मुनि पूजिता, ब्राह्मी, महेश्वरी, इंद्री, कौमारी, वैष्णवी, चामुंडा, वाराही, लक्ष्मी, पुरुषाकृत, विमला, उत्कर्षिनी, ज्ञान्या, क्रिया, नित्या, बुद्धिदा, बहुला, बहुल प्रेमा, सर्वावाहन वाहना, निशुंभ शुंभ हननी, महिषासुर मर्दिनी, मधुकैटभ हंत्री, चंडमुंड विनाशिनी, सर्वासुर विनाशा, सर्वदान वघातिनी, सर्वशास्त्रमयी, सत्या, सर्वास्त्रधारिणी, अनेक शास्त्रहस्ता, अनेकस्त्रधारिणी, कुमारी, एक कन्या, कैशोरी, युवती, यति, अपौढ़ा, पौढ़ा, बुद्धमता, बलप्रदा, महोदरी, मुक्तकेशी, घोर रूपा, महाबला, अग्निज्वाला, रौद्रमुखी, कालरात्रि, तपस्विनी, नारायणी, भद्रकाली, विष्णुमाया, जलोदरी, शिवदूती, कराली, अनंता, विनाश रहिता, परमेश्वरी, कात्यायनी, सावित्री, प्रत्यक्षा, ब्रह्मवादिनी। यह 108 नाम है। इसका पाठ करने से ऐसा माना जाता है कि दुर्गा की असीम अनुकंपा हमें जीवन भर बनी रहती है। देवी पार्वती जो प्रतिदिन दुर्गा जी के इस अष्टोत्तर शतनाम का पाठ करता है, उसके लिए तीनों लोक में कुछ भी असाध्य नहीं है। वह धन, धान्य, पुत्र, स्त्री, घोड़ा, हाथी, धर्म आदि चार पुरुषार्थ तथा अंत में सनातन मुक्ति भी प्राप्त कर लेता है। कुमारी का पूजन और देवी सुरेश्वरी का ध्यान करके पराभक्ति के साथ उनका पूजन करें। फिर अष्टोत्तर शतनाम का पाठ आरंभ करें। देवी जो ऐसा करता है उसे सब श्रेष्ठ देवताओं से भी सिद्धि प्राप्त होती है। राजा उसके दास हो जाते हैं, वह राज्य लक्ष्मी को प्राप्त कर लेता है। गोरोचन, लाक्षा, कुकुंडम, कुमकुम, सुंदु, सिंदूर, कपूर, घी अथवा दूध, चीनी और मधु, इन वस्तुओं वस्तुओं को एकत्र करके इनसे विधि पूर्वक यंत्र लिखकर जो विविध पुरुष सदा उस यंत्र को धारण करता है वह शिव के तुल्य मोक्ष रूप हो जाता है। भौमवती अमावस्या की आधी रात में जब चंद्रमा शत विषा नक्षत्र पर हो, उस समय इस स्तोत्र को लिखकर जो इसका पाठ करता है वह संपत्तिशाली हो जाता है।
पाठ विधि को मैं बता देता हूं थोड़ा सा। साधक स्नान करके पवित्र हो आसन शुद्धि की क्रिया संपन्न करके शुद्ध आसन पर बैठें। साथ में शुद्ध जल, पूजन सामग्री और दुर्गा सप्तशती की पुस्तक रखें। पुस्तक को अपने सामने काष्ठ आदि की शुद्ध आसन पर विराजमान करें। अगर आपके पास व्यास पट्टी है तो उस पर रख लें। ललाट में अपने रुचि के अनुसार भस्म, चंदन अथवा रोरी लगा लें, शिखा बांध लें। फिर पूर्वाभिमुख होकर, पूरब की दिशा होकर तत्व शुद्धि के लिए चार बार आचमन करें। उस समय अंगाकित चार मंत्रों को क्रमशः पढ़ें। तो मैं अब मंत्र पाठ कर रहा हूं। ओम एम आत्मतत्त्वम शोधयामि नमः स्वाहा। ओम हिंग विद्या तत्त्वम शोधयामि नमः स्वाहा। ओम क्लिंग शिव तत्त्वम शोधयामि नमः स्वाहा। ओम येंग हिंग क्लिंग सर्वतत्त्वम शोधयामि नमः स्वाहा। तत्पश्चात प्राणायाम करके, आपको मालूम ही होगा, पूरक, कुंभक, रेचक, इस तरह से प्राणायाम करके श्री गणेश आदि देवताओं एवं गुरुजनों को प्रणाम करें। फिर पवित्रे स्थो वैष्णवो इत्यादि मंत्र से कुश की पवित्री धारण करके हाथ में लाल फूल, अक्षत और जल लेकर इस तरह से संकल्प करें। पहले तीन बार कहें ओम विष्णु विष्णु विष्णु, तदंतर ओम नमः परमात्मने कह के इस प्रकार बोले, श्री पुराण पुरुषोत्तम श्री विष्णु की आज्ञा से आज पर्वतमान श्री ब्रह्मा के द्वितीय परार्थ में श्री श्वेतावाराह कल्प में वैवस्वत मनवंतर के 28वें कलयुग के प्रथम चरण में जम्बूद्वीपे के अंतर्गत भारतवर्ष के भारतखंड में आर्यावर्त के अंतर्गत ब्रह्मावर्त के पुण्यप्रद एक देश में बौद्धावतार में अपना नाम, गोत्र ये सब आप लेंगे। संवंतर तथा अयन और महामांगल्यप्रद मासों में उत्तम मास का नाम लेंगे, जिस मास में कर रहे हैं, किस पक्ष में कर रहे हैं, किस दिन से युक्त कर रहे हैं, तिथि में, नक्षत्र में, राशि में और सूर्य के और सारे राशियों में स्थित चंद्र, भौम, बुध, गुरु, शुक्र एवं शनि के रहने पर शुभ योग में, शुभ करण में इस प्रकार के विशेष गुणों से विशिष्ट शुभ पुण्यतिथि में समस्त शास्त्रों, स्मृतियों एवं पुराणों में कहे गए फल की प्राप्ति की अभिलाषा अपना गोत्र का नाम लेंगे, अपना नाम लेंगे और मैं पुत्र अपने पिताजी का नाम लेंगे। स्त्री बांधव सहित मेरे श्री नवदुर्गा के अनुग्रह से ग्रहकृत राजकृत सर्वविध पीड़ाओं के निवृत्ति पूर्वक नैरुज्य दीर्घायु पुष्टि धन्य एवं धान्य की समृद्धि के लिए श्री नवदुर्गा के प्रसाद से समस्त आपत्तियों की निवृत्ति एवं समस्त अभिष्ट फल की प्राप्ति, धर्म अर्थ काम को मोक्ष, इन चतुर्विध पुरुषार्थों की सिद्धि द्वारा श्री महाकाली, महालक्ष्मी एवं महासरस्वती देवता की प्रीति के लिए सापोद्धार पूर्वक कवच, अर्गला, कील का पाठक तथा वेद तंत्र, उक्त रात्रि सूक्त पाठ, दिव्यर्थ शीर्ष पाठ और न्यास विधि सहित नरवान जप तथा सप्तशती न्यास ध्यान सहित चरित्र संबंधी विनियोग एवं न्यास और ध्यान पूर्वक मार्कंडे जी बोले, सार्वणी नामक मनु होंगे। यहाँ तक दुर्गा सप्तशती का पाठ, इसके बाद न्यास विधि के मुताबिक के साथ नरवान जप, वेदोत्तरक देवी सूक्त का पाठ, रहस्यत्र का पाठ, शापोद्धार द्वार आदि करूंगा, करूंगी, इस तरह से आपको बोलना है। इस प्रकार प्रतिज्ञा संकल्प करके देवी का ध्यान करते हुए पंचोपचार की विधि से पुस्तक की पूजा करके योनि मुद्रा का प्रदर्शन करके भगवती को प्रणाम करें। फिर मूल नरवान मंत्र से पीठ आदि में आधार शक्ति की स्थापना करके उसके ऊपर पुस्तक को विराजमान करें। इसके बाद सापोद्वार करना चाहिए। इसके अनेक प्रकार हैं। ओम ह्रीं क्लीं श्री क्राम क्लीं चांडिका देव्योः सापनाशुनुग्रहम कुरु कुरु स्वाहा। इस मंत्र का आदि और अंत में सात बार जप करें। यह सापोद्वार मंत्र कहलाता है। इसके अनंतर उत्कालीन मंत्र का जप किया जाता है। इस उत्कीलन मंत्र का भी आपको अवश्य पाठ करना चाहिए। इसका जप आदि अंत में इक्कीस इक्कीस बार होता है। यह मंत्र इस प्रकार है। ओम श्रीं क्लीं ह्लीं सप्तशती चंडिके उत्कीलम कुरु कुरु स्वाहा। इसके जप के पश्चात आदि और अंत में सात सात बार मृत संजीवनी विद्या का जप करना चाहिए, जो इस प्रकार है। ओम हिंग हिंग वंग वंग एंग एंग मृत संजीवनी विद्ये मृत्यु मिथ्या पयोत्थाप्य क्लीं ह्रीं ह्रीं वंग स्वाहा।
मारीच कल्प के अनुसार सप्तशती साप विमोचन का मंत्र यह है। ओम श्रीं श्रीं क्लीं हुं ओम एम क्षोभ्यो मोह उत्किल्य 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 ठंग ठंग। इस मंत्र का आरंभ में ही 108 बार जप करना चाहिए, पाठ के अंत में नहीं, अथवा रुद्रामल महामंत्र के अंतर्गत दुर्गा कल्प में कहे हुए चंडिका साप विमोचन मंत्रों का आरंभ में ही पाठ करना चाहिए। ये मंत्र इस प्रकार हैं। ओम इस चंडिका के ब्रह्म वशिष्ठ विश्वामित्र संबंधी साप विमोचन मंत्र के वशिष्ठ तथा नारद संवादात्मक संवेद के अधिपति ब्रह्मा ऋषि हैं। सर्वेश्वर कारिणी श्री दुर्गा देवता दुर्गा के तीनों चरित्र बीज हैं। हिम शक्ति त्रिगुणात्मक स्वरूपिणी चंडिका की साप विमुक्ति में अपने किए हुए संकल्पित कार्य की सिद्धि के लिए जप में इसका विनियोग किया जाता है। ओम ह्रीं ह्रीं रेतः स्वरूप पिन्य मधुकैटभम दिण्य ब्रह्म वशिष्ठ विश्वामित्र साद पाद विमुक्ता भवे। ओम श्रृंग बुद्धि स्वरूप पुण्य महिषासुर सैन्य नाशिन्य ब्रह्म वशिष्ठ विश्वामित्र सापाद विमुक्ता भव। ओम रह रक्त स्वरूपिणय महिषासुर मर्दिने ब्रह्म वशिष्ठ विश्वामित्र सापाद विमुक्ता भव। ओम क्षुम क्षुधा स्वरूपिणे देववंत्याय ब्रह्म वशिष्ठवी श्रामित्र सापद विमुक्ता भव। ओम क्षाम छाया स्वरूपिण्य दूत संवादिनय ब्रह्म वशिष्ठ विश्वामित्र सापदा विमुक्ता भव। ओम शंग शक्ति स्वरूपिण्य धूम्रलोचन घातिन्य ब्रह्म वशिष्ठ विश्वामित्र सापदा विमुक्ता भव। ओम त्रिम त्रिस्या स्वरूपिणय चंड मुंड वध कारिण्य ब्रह्म वशिष्ठ विश्वामित्र शापाद विमुक्ता भव। ओम छाम शांति स्वरूपिण्य रक्त बीज वध कारिण्य ब्रह्म वशिष्ठ श्रामित पाद विमुक्ता भव। जाम जाति स्वरूपिण्य ब्रह्म वशिष्ठ विश्वामित्र शापाद विमुक्ता भव। ओम जाम जाति स्वरूपिण्य निशुंभ वध कारिण्य बद्ध ब्रह्म वशिष्ठ विश्वामित्र शापाद विमुक्ता भव। ओम लम लज्जा स्वरूपिण्य शंभव कारिण्य ब्रह्म वशिष्ठ विश्वामित्र सापाद विमुक्ता भव। ओम शाम शांति स्वरूपिण्य देवस्तुत्ये ब्रह्म वशिष्ठे विश्वामित्र शापाद विमुक्ता भव। ओम श्रम श्रद्धा स्वरूपिण्ये सकल फलदात्रे ब्रह्म वशिष्ठ विश्वामित्र शापाद विमुक्ता भव। ओम काम कांति स्वरूपिण्ये राजवर प्रदाय ब्रह्म वशिष्ठ विश्वामित्र शापाद विमुक्ता भव। ओम मा मातृत्व रूपी पुण्य अनर्गल लमहिम सहिस्ताय ब्रह्म वशिष्ठ विश्वामित्र शापाद विमुक्ता भव। ओम ह्रीं श्रीं दुम दुर्गाय स्वम सर्वेश्वर कारुण्य ब्रह्म वशिष्ठ विश्वामित्र सापाद विमुक्त भवय। ओम ह्रीं क्लीं नमः शिवाय अभेद कवच स्वरूपिण्ये ब्रह्म वशिष्ठ विश्वामित्र सापाद विमुक्ता भव। ओम क्रीं काल्ये काली हिंग फट स्वाहाय ऋग्वेद स्वरूप पिन्ने ब्रह्म वशिष्ठ विश्वामित्र शापाद विमुक्ता भव। ओम येंग हिंग क्लीं महाकाली महालक्ष्मी महासरस्वती रूपिण्ये त्रिगुणात्मिकाय दुर्गादेव्य नमः। हे परमेश्वर, इस प्रकार इन महामंत्रों को पढ़कर चंडी के पाठ को रात दिन संशय रहित होकर करना चाहिए। जो इस मंत्र को न जान सके, इन मंत्रों का पाठ न करके चंडी का पाठ करता है, वह अपनी ही हानि करता है और दाता पाठ करने वाले की भी हानि करता है, इसमें कोई संदेह नहीं। इस प्रकार सापोद्वार करने के अनंतर अंतमार्त का, बहिर्मार्त का आदि न्यास करें। फिर श्री देवी का ध्यान करके रहस्य में बताए अनुसार नौ कोष्ठों वाले यंत्र में महालक्ष्मी आदि का पूजन करें। इसके बाद छह अंगों सहित दुर्गा सप्तशती का पाठ आरंभ किया जाता है। कवच, अर्गला, कीलक और तीनों रहस्य ये ही सप्तशती के छह अंग माने गए हैं। इनके क्रम में भी मतभेद है। चिदम्बर संहिता में पहले अर्गला, फिर कीलक तथा अंत में कवच पढ़ने का विधान है, किंतु योग रत्नावली में पाठ का क्रम इससे भिन्न है। उसमें कवच को बीज, अर्गला को शक्ति तथा कीलक को कीलक संज्ञा दी गई है। जिस प्रकार सब मंत्रों में बीज का, फिर शक्ति का और अंत में कीलक का उच्चारण होता है, ठीक उसी प्रकार यहां भी पहले कवच रूप बीज का, फिर अर्गला रूप शक्ति का तथा अंत में कीलक रूप कील का क्रमशः पाठ होना चाहिए। यहाँ इसी क्रम का अनुसरण किया गया है।
अथ देवी कवच। ओम। इस श्री चंडी कवच के ब्रह्मा ऋषि अनुष्ट छंद चामुंडा देव देवता अंग न्यास में कही गई माताएं बीज दिग्बंध देवता तत्व हैं। श्री जगदम्बा की प्रीति के लिए सप्तशती के पाठांग भूत में जप इसका विनियोग किया जाता है। ओम चंडिका देवी को नमस्कार है। मार्कंडे ने कहा, पितामह, जो इस संसार में परम गोपनीय तथा मनुष्यों की सब प्रकार से रक्षा करने वाला है और जो अब तक आपने दूसरे किसी के सामने प्रकट नहीं किया हो, ऐसा कोई साधन मुझे बताइए। ब्रह्मा जी बोले, ब्राह्मण, ऐसा साधन तो एक देवी का कवच ही है जो गोपनीय से भी परम गोपनीय, पवित्र तथा संपूर्ण प्राणियों को उपकार करने वाला है। महामुने, इसे श्रवण करें। देवी को नौ मूर्तियां हैं जिन्हें नौ दुर्गा कहते हैं। उनके पृथक पृथक नाम बतलाए जाते हैं। प्रथम नाम शैलपुत्री है, दूसरा मूर्ति का नाम ब्रह्मचारिणी है, तीसरा स्वरूप चंद्रघंटा के नाम से प्रसिद्ध है, चौथा मूर्ति को कुष्मांडा कहते हैं, पांचवा दुर्गा का नाम स्कंद माता है। देवी के छठे स्वरूप को कात्यायनी कहते हैं, सातवां कालरात्रि और आठवां स्वरूप महागौरी के नाम से प्रसिद्ध है। नौवीं दुर्गा का नाम सिद्धदात्री है। ये सब नाम सर्वज्ञ महात्मा वेद भगवान के द्वारा ही प्रतिपादित हुए हैं। जो मनुष्य अग्नि में जल रहा हो, रणभूमि में शत्रुओं से घिर गया हो, विषम संकट में फंस गया हो तथा इस प्रकार भय से आतुर होकर जो भगवती दुर्गा की शरण में प्राप्त हुए हो, उनका कभी कोई अमंगल नहीं होता। युद्ध के समय संकट में पड़ने पर भी उनके ऊपर कोई विपत्ति नहीं दिखाई देता। उन्हें शोक, दुख, भय की प्राप्ति नहीं होती। जिन्होंने भक्ति पूर्वक देवी का स्मरण किया है उनका निश्चय ही अभ्युदय होता है। देवेश्वरी, जो तुम्हारा चिंतन करते हैं उनकी तुम निसंदेह रक्षा करती हो। चामुंडा देवी प्रेत पर आरूढ़ होती हैं, वराही भैंसे पर सवारी करती हैं, इंद्री का वाहन ऐरावत हाथी है। वैष्णवी देवी गरुड़ पर ही आसन जमाती हैं, महेश्वरी वृषभ पर आरूढ़ होती हैं, कौमारी का वाहन मयूर है। भगवान विष्णु की प्रियतमा लक्ष्मी देवी कमल के आसन पर विराजमान हैं और हाथों में कमल धारण किए हुए हैं। वृषभ पर आरूढ़ ईश्वरी देवी ने श्वेत रूप धारण कर रखा है। ब्रह्मा ब्रह्मी देवी हंस पर बैठी हुई हैं और सब प्रकार के आभूषणों से विभूषित हैं। इसके सिवा और भी बहुत सी देवियां हैं जो अनेक प्रकार के आभूषणों की सेवा से युक्त तथा नाना प्रकार के रत्नों से सुशोभित हैं। ये संपूर्ण देवियां क्रोध में भरी हुई हैं और भक्तों की रक्षा के लिए रथ पर बैठी दिखाई देती हैं। ये शंख, चक्र, गदा, शक्ति, हल और मूसल, खेटक और तोमर, परशु तथा पास, कुंत कुंत और त्रिशूल एवं उत्तम सांख धनुष आदि अस्त्र शस्त्र अपने हाथों में धारण करती हैं। दैत्यों के शरीर का नाश कर, करना, भक्तों को अभयदान देना और देवताओं का कल्याण करना, यही उनके शस्त्र धारण का उद्देश्य है। कवच आरंभ करने के पहले इस प्रकार प्रार्थना करना चाहिए। महान रौद्र रूप, अत्यंत घोर पराक्रम, महाबल और महान उत्साही उत्साह वाली देवी, तुम महान भय का नाश करने वाली हो, तुम्हें नमस्कार है। तुम्हारी और देखना भी कठिन है। शत्रुओं का भय बढ़ाने वाली जगदम्बिके, मेरा रक्षा करो। पूर्व दिशा में इंद्री इंद्र शक्ति मेरी रक्षा करें। अग्निकोण में अग्नि शक्ति, दक्षिण दिशा में वाराही और नैऋत्य कोण में खड़ंग धारणी मेरी रक्षा करें। पश्चिम दिशा में वारुणी और वाव्य कोण में मृग पर सवारी कर, करने वाली देवी मेरी रक्षा करें। उत्तर दिशा में कौमारी और ईशान कोण में शूलधारिणी देवी रक्षा करें। ब्राह्मणी तुम ऊपर की ओर से मेरी रक्षा करो और वैष्णो देवी नीचे की ओर से मेरी रक्षा करें। इसी प्रकार सौ को अपना वाहन बनाने वाले चामुंडा देवी दसों दिशाओं से मेरी रक्षा करें। जया आगे से और विजया पीछे से मेरी रक्षा करें। वाम भाग से अजिता और दक्षिण भाग से अपरि अपराजिता रक्षा करें। उद्योनितिनी शिखा की रक्षा करें। उमा मेरे मस्तक पर विराजमान होकर रक्षा करें। ललाट में मलाधरी रक्षा करें और यशस्विनी देवी और भौहों का संरक्षण करें। भौहों के मध्य भाग में त्रिनेत्रा और नथुनों नथुनों की यम घंटा देवी रक्षा करें। दोनों नेत्रों के मध्य भाग में शंखिनी और कानों में द्वारवासिनी रक्षा करें। कालिका देवी कपोलों की तथा भगवती शंकरी कानों के मूल भाग की रक्षा करें। नासिका में सुगंधा और ऊपर के ओठ में चर्चिका देवी रक्षा करें। नीचे के ओठ में अमृत कला और जिह्वा में सरस्वती देवी रक्षा करें। कौमारी दांतों की और चंडिका कंठ प्रदेश की रक्षा करें। चित्र घंटा गले की घंटी की और महामाया तालु में रहकर रक्षा करें। कामाक्षी ठोड़ी की और सर्वमंगला मेरी वाणी की रक्षा करें। भद्रकाली ग्रीवा में और धनुधरी पृष्ठवंश मेरुदंड में रहकर रक्षा करें। कंठ के बाहरी भाग में नील ग्रीवा और कंठ की नली में नल कुबरी रक्षा करें। दोनों कंधों में खड़ंगिनी और मेरे दोनों भुजाओं की वज्रधारिणी करें। दोनों हाथों में दंडनी और अंगुलियों में अंबिका रक्षण करें। सुलेश्वरी नाखों की नखों की रक्षा करें। कुलेश्वरी कुक्षी पेट में रहकर रक्षा करें। महादेवी दोनों स्तनों की और शोक विनाशिनी देवी मन की रक्षा करें। ललिता देवी हृदय में और शूल धारणी उदर में रहकर रक्षा करें। नाभि में कामनी और गुह भाग की गुहेश्वरी रक्षा करें। पूतना और कामिका लिंग की और महिष वाहिनी गुदा की रक्षा करें। भगवती कटी भाग में और विंध्यवासिनी घुटनों की रक्षा करें। संपूर्ण कामनाओं को देने वाली महाबला देवी दोनों पिंडलियों की रक्षा करें। नरसिंही दोनों घुट्टियों की और तेजसी देवी दोनों चरणों के पृष्ठ भाग की रक्षा करें। श्रीदेवी पैरों की अंगुलियों में और तलवासिनी पैरों के तलुओं में रहकर रक्षा करें। अपने दाढ़ों के कारण भयंकर दिखाई देने वाली दृष्टा करावली देवी नखों की और ऊर्ध्व केशनी देवी केशों की रक्षा करें। रोमावलियों के छिद्रों में कौबेरी और त्वचा की बा, बागीश्वरी देवी रक्षा करें। पर्वता देवी रक्त मज्जा वसा मांस हड्डी और मेद की रक्षा करें। आंतों की काल रात्रि और पित्त को मुक्तेश्वरी रक्षा करें। मूलाधार आदि कमल कोशों में पद्मावती देवी और कफ में चूड़ामणि देवी स्थित होकर रक्षा करें। नख के तेज की ज्वालामुखी रक्षा करें, जिसका किसी भी अस्त्र से भेदन नहीं हो सकता, वह अभेदा देवी शरीर की समस्त संधियों में रहकर रक्षा करें। ब्राह्मणी, आप मेरे वीर्य की रक्षा करें। छत्रेश्वरी छाया की तथा धर्मधारिणी देवी मेरे अहंकार, मन और बुद्धि की रक्षा करें। हाथ में वज्र धारण करने वाली वज्रहस्ता देवी मेरी प्राण, अपान, व्यान, उदान और समान वायु की रक्षा करें। कल्याण से शोभित होने वाली भगवती कल्याण शोभना मेरे प्राण की रक्षा करें। रस, रूप, गंध, शब्द और स्पर्श इन विषयों का अनुभव करते समय योगिनी देवी रक्षा करें और सत्वगुण, रजोगुण और तमोगुण की रक्षा सदा नारायण देवी करें। वाराही आयु की रक्षा करें, वैष्णव की धर्म की रक्षा करें तथा चक्रणी चक्र धारण करने वाली देवी यश, कृति, लक्ष्मी, धन और विद्या की रक्षा करें। इंद्राणी, आप मेरे गोत्र की रक्षा करें। चंडिके, तुम मेरे पशुओं की रक्षा करो। महालक्ष्मी पुत्रों की रक्षा करें और भैरवी पत्नी की रक्षा करें। मेरे पथ की सुपथा तथा मार्ग की क्षेमकारी रक्षा करें। राजा के दरबार में महालक्ष्मी रक्षा करें तथा सब ओर व्याप्त रहने वाली विद्या देवी संपूर्ण भयों से रक्षा करें। देवी, जो स्थान कवच में नहीं कहा गया अतएव रक्षा से रहित है, वह सब तुम्हारे द्वारा सुरक्षित हो, क्योंकि तुम विजयशालिनी हो और पाप नाशनी हो। यदि अपने शरीर का भला चाहो तो मनुष्य बिना कवच के कहीं एक पग भी न जाए। कवच का पाठ करके ही यात्रा करें। कवच के द्वारा सब ओर से सुरक्षित मनुष्य जहां जहां भी जाता है वहां वहां उसे धन लाभ होता है तथा संपूर्ण कामनाओं की सिद्धि करने वाली विजय की प्राप्ति होती है। वह जिस जिस अभिष्ट वस्तु का चिंतन करता है उस उसको निश्चय ही प्राप्त कर लेता है, वह पुरुष इस पृथ्वी पर तुलना रहित महान ऐश्वर्य का भागी होता है। कवच से सुरक्षित मनुष्य निर्भय हो जाता है, युद्ध में उसकी पराजय नहीं होती तथा वह तीनों लोकों में पूजनीय होता है। देवी का यह कवच देवताओं के लिए भी दुर्लभ है, जो प्रतिदिन नियम पूर्वक तीनों संध्याओं के समय श्रद्धा के साथ इसका पाठ करता है, उसे देवी कला प्राप्त होती है तथा वह तीनों लोकों में कहीं भी पराजित नहीं होता। इतना ही नहीं, वह अपमृत्यु से रहित हो सौ से भी अधिक वर्षों तक जीवित होता है। मकरी, चेचक और कोढ़ आदि उसकी संपूर्ण व्याधियां नष्ट हो जाती हैं। कनेर, भांग, हफीम, धतुरे आदि का अस्थावर विष, सांप और बिच्छू आदि से काटने से चढ़ा हुआ जख्म, विस्म, अहिफेन और तेल के संयोग आदि से बनने वाले कृत्रिम विष, ये सभी प्रकार के विष दूर हो जाते हैं, उनका कोई असर नहीं होता। इस पृथ्वी पर मारण, मोहन आदि जितने भी अभिचारक प्रयोग होते हैं तथा इस प्रकार के जितने मंत्र तंत्र होते हैं, वे सब इस कवच को हृदय में धारण कर लेने पर उस मनुष्य को देखते ही नष्ट हो जाते हैं। ये ही नहीं, पृथ्वी पर विचरने वाले ग्राम देवता, आकाशचारी देव विशेष, जल के संबंध से प्रकट होने वाले गण, उपदेश मात्र से सिद्ध होने वाले निम्न कोटि के देवता, अपने जन्म के साथ प्रकट होने वाले देवता, कुल देवता, माल, माला, कंठमाला आदि, डाकिनी, साकिनी, अंतरिक्ष में विचरने वाली अत्यंत बलवती भयानक डाकिनियां, ग्रह, भूत, पिशाच, यक्ष, गंधर्व, राक्षस, ब्रह्म राक्षस, बेताल, कुष्ठमांड और भैरव आदि अनिष्ट कारक देवता भी हृदय में कवच धारण किए रहने पर उस मनुष्य को देखते ही भाग जाते हैं। कवचधारी पुरुष को राजा से सम्मान वृद्धि प्राप्त होती है। वह कवच मनुष्य के तेज की वृद्धि करने वाला और उत्तम है। कवच का पाठ करने वाला पुरुष अपनी कीर्ति से विभूषित भूतल पर पहले सुयस के साथ साथ वृद्धि को प्राप्त होता है। जो पहले कवच का पाठ करके उसके बाद सप्तशती चंडी का पाठ करता है, उसकी जब तक वन, पर्वत और कान काननों सहित यह पृथ्वी टिकी रहती है, तब तक यहाँ पुत्र पौत्र आदि संतान परंपरा बनी रहती है। फिर देह का अंत होने पर वह पुरुष भगवती महामाया के प्रसाद से उस नित्य परम पद को प्राप्त होता है, जो देवताओं के लिए भी दुर्लभ है। वह सुंदर दिव्य रूप धारण करता है और कल्याणमय शिव के साथ आनंद का भागी होता है। अब हम पाठ करेंगे अथ अर्गला स्तोत्र।
ओम। इस अर्गला स्त्रोत मंत्र के विष्णु ऋषि अनुष्ट छंद श्री महालक्ष्मी देवता हैं। श्री जगदम्बा की प्रीति के लिए सप्तशती के पाठांग भूत जप में इसका विनियोग किया जाता है। ओम चंडिका देवी को नमस्कार है। मार्कंडे जी कहते हैं, जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा और स्वधा इस नामों से प्रसिद्ध जगदम्बिके तुम्हें मेरा नमस्कार हो। देवी चामुंडे तुम्हारी जय हो। संपूर्ण प्राणियों की पीड़ा हरने वाली देवी तुम्हारी जय हो। सब में व्याप्त रहने वाली देवी तुम्हारी जय हो। काल रात्रि तुम्हें नमस्कार हो। मधु और कैटभ को मारने वाली तथा ब्रह्मा जी को वरदान देने वाली देवी तुम्हें नमस्कार है। तुम मुझे रूप आत्मस्वरूप ज्ञान दो, जय मोह पर विजय दो, यश मोह विजय और ज्ञान प्राप्ति यश दो और काम क्रोध आदि शत्रुओं का नाश करो। महिषासुर का नाश करने वाली तथा भक्तों को सुख देने वाली देवी तुम्हें नमस्कार है। तुम रूप दो, जय दो, यश दो और काम क्रोध आदि शत्रुओं का नाश करो। रक्त बीज का वध और चंड मुंड का विनाश करने वाली देवी तुम रूप दो, जय दो, यश दो और काम क्रोध आदि शत्रुओं का नाश करो। शुंभ और निशुंभ तथा धूम्रलोचन का मर्दन करने वाली देवी तुम रूप दो, जय दो, यश दो और काम क्रोध आदि शत्रुओं का नाश करो। सबके द्वारा वंदित युगल चरणों वाली तथा संपूर्ण सौभाग्य प्रदान करने वाली देवी तुम रूप दो, जय दो, यश दो और काम क्रोध आदि शत्रुओं का नाश करो। देवी तुम्हारे रूप और चरित्र अचिंत्य हैं, तुम समस्त शत्रुओं का नाश करने वाली हो। रूप दो, जय दो, यश दो और काम क्रोध आदि शत्रुओं का नाश करो। पापों को दूर करने वाली चंडिके जो भक्ति पूर्वक तुम्हारे चरणों में सर्वदा मस्तक झुकाते हैं उन्हें रूप दो, जय दो, यश दो और उनके काम क्रोध आदि शत्रुओं का नाश करो। रोगों का नाश करने वाली चंडिके जो भक्ति पूर्वक तुम्हारी स्तुति करते हैं उन्हें रूप दो, जय दो, यश दो और उनके काम क्रोध आदि शत्रुओं का नाश करो। चंडिके इस संसार में जो भक्ति पूर्वक तुम्हारी पूजा करते हैं उन्हें रूप दो, जय दो, यश दो और उनके काम क्रोध आदि शत्रुओं का नाश करो। मुझे सौभाग्य और आरोग्य दो, परम सुख दो, रूप दो, जय दो, यश दो और मेरे काम क्रोध आदि शत्रुओं का नाश करो। जो मुझसे द्वेष रखते हो उनका नाश और मेरे बल की बुद्धि करो। रूप दो, जय दो, यश दो और मेरे काम क्रोध आदि शत्रुओं का नाश करो। देवी मेरा कल्याण करो, मुझे उत्तम संपत्ति प्रदान करो। रूप दो, जय दो, यश दो और काम क्रोध आदि शत्रुओं का नाश करो। अंबिके देवता और असुर दोनों ही अपने माथे के मुकुट की मणियों को तुम्हारे चरणों पर घिसते हैं।
तुम रूप दो, जय दो, यश दो और काम क्रोध आदि शत्रुओं का नाश करो। तुम अपने भक्त जनों को विद्वान, यशस्वी और लक्ष्मीवान बनाओ तथा रूप दो, जय दो, यश दो और उसके काम क्रोध आदि शत्रुओं का नाश करो। प्रचंड दैत्यों के दर्पण का दलन करने वाली चंडिके, मुझ शरणागत को रूप दो, जय दो, यश दो और मेरे काम क्रोध आदि शत्रुओं का नाश करो। चतुर्मुख ब्रह्मा जी के द्वारा प्रशंसित चार भुजाधारणी परमेश्वरी, तुम रूप दो, जय दो, यश दो और काम क्रोध आदि शत्रुओं का नाश करो। देवी अंबिके, भगवान विष्णु नित्य निरंतर भक्ति पूर्वक तुम्हारी स्तुति करते रहते हैं। तुम रूप दो, यश दो और काम क्रोध आदि शत्रुओं का नाश करो। हिमालय कन्या पार्वती के पति महादेवी जी के द्वारा प्रशंसित होने वाली परमेश्वरी, तुम रूप दो, जय दो, यश दो और काम क्रोध आदि शत्रुओं का नाश करो। सचीपति इंद्र के द्वारा सद्भाव से पूजित होने वाली परमेश्वरी, तुम रूप दो, जय दो, यश दो और काम क्रोध आदि शत्रुओं का नाश करो। प्रचंड भुज दंडों वाले दैत्यों का घमंड चूर करने वाली देवी, तुम रूप दो, जय दो, यश दो और काम क्रोध आदि शत्रुओं का नाश करो। देवी अंबिके, तुम अपने भक्तजनों को सदा असीम आनंद प्रदान करती रहो। मुझे रूप दो, जय दो, यश दो और मेरे काम क्रोध आदि शत्रुओं का नाश करो। मन की इच्छा के अनुसार चलने वाली मनोहर पत्नी प्रदान करो, जो दुर्गम संसार सागर से तारने वाली तथा उत्तम कुल में उत्पन्न हुई हो। जो मनुष्य इस स्त्रोत का पाठ करके सप्तशती रूपी महास्त्रोत का पाठ करता है, वह सप्तशती की जप संख्या से मिलने वाले श्रेष्ठ फल को प्राप्त होता है। साथ ही वह प्रचुर संपत्ति भी प्राप्त कर लेता है। यह समाप्त हो गया। अब हम कीलक करेंगे। अथ कीलक। ओम इस श्री कीलक मंत्र का शिव ऋषि अनुष्टुप छंद श्री महासरस्वती देवता हैं। श्री जगदम्बा की प्रीति के लिए सप्तशती के पाठांगभूत जप में इसका विनियोग किया जाता है। ओम चंडिका देवी को नमस्कार है। मार्कंडे जी कहते हैं, विशुद्ध ज्ञान ही जिनका शरीर है, तीनों वेद ही जिनके तीन दिव्य नेत्र हैं, जो कल्याण प्राप्ति के लिए तथा अपने मस्तक पर अर्धचंद्र का मुकुट धारण करते हैं, उन भगवान शिव को नमस्कार है। मंत्रों का जो अभी कीलक है, अर्थात मंत्रों की सिद्धि में विघ्न उपस्थित करने वाले साप रूपी कीलक का जो निवारण करने वाला है, उस सप्तशती स्त्रोत को संपूर्ण रूप से जानना चाहिए और जानकर उसकी उपासना करनी चाहिए। यद्यपि सप्तशती के अतिरिक्त अन्य मंत्रों के जप में भी जो निरंतर लगा रहता है, वह भी कल्याण का भागी होता है।
उसके भी उच्चाटन आदि कर्म सिद्ध होते हैं तथा उसे भी समस्त दुर्लभ वस्तुओं की प्राप्ति हो जाती है। तथापि जो अन्य मंत्रों का जप करके केवल इस सप्तशती नामक स्त्रोत से ही देवी की स्तुति करते हैं, उन्हें स्तुति मात्र से ही सच्चिदानंद स्वरूपिणी देवी सिद्ध हो जाती हैं। उन्हें अपने कार्य की सिद्धि के लिए मंत्र, औषधि तथा किसी साधन के उपयोग की आवश्यकता नहीं रहती। बिना जप के ही उनके उच्चाटन आदि समस्त अभिचारिक कर्म सिद्ध हो जाते हैं। इतना ही नहीं, उनकी संपूर्ण अभिष्ट वस्तुएं भी सिद्ध होती हैं। लोगों के मन में यह शंका थी कि जब केवल सप्तशती की उपासना से अथवा सप्तशती को छोड़कर अन्य मंत्रों की उपासना से भी समान रूप से सब कार्य सिद्ध होते हैं, तब इसमें श्रेष्ठ कौन सा साधन है? लोगों की इस शंका को सामने रखकर भगवान शंकर ने अपने पास आए हुए जिज्ञासुओं को समझाया कि यह सप्तशती नामक संपूर्ण स्त्रोत ही सर्वश्रेष्ठ और कल्याणमय है। तदंतर भगवती चंडिका के सप्तशती नामक स्त्रोत को महादेव जी ने गुप्त कर दिया। सप्तशती के पाठ से जो पुण्य प्राप्त है उसकी कभी समाप्ति नहीं होती, किंतु अन्य मंत्रों के जप जन्य पुण्य की समाप्ति हो जाती है। अतः भगवान शिव ने अन्य मंत्रों की अपेक्षा जो सप्तशती की ही श्रेष्ठता का निर्णय किया, उसे यथार्थ ही जानना चाहिए। अन्य मंत्रों का जप करने वाला पुरुष भी यदि सप्तशती के स्त्रोत और जप का अनुष्ठान कर ले तो वह भी पूर्ण रूप से ही कल्याण का भागी होता है, इसमें तनिक भी संदेह नहीं है। जो साधक कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी अथवा अष्टमी को एकाग्रचित होकर भगवती की सेवा में चतुर्दशी अथवा अष्टमी को एकाग्रचित होकर भगवती की सेवा में अपना सर्वस्व समर्पित कर देता है और फिर उसे प्रसाद रूप से ग्रहण करता है, उसी पर भगवती प्रसन्न होती हैं, अन्यथा उसकी प्रसन्नता प्राप्त नहीं होती। इस प्रकार सिद्धि के प्रतिबंधक रूप कील के द्वारा महादेव जी ने इस स्त्रोत को किलित कर रखा है, जो पूर्वोक्त रीति से निष्कीलन करके इस सप्तशती स्रोत का प्रतिदिन स्पष्ट उच्चारण पूर्वक पाठ करता है, वह मनुष्य सिद्ध हो जाता है। वही देवी का पार्षद होता है और वही गंधर्व भी होता है। सर्वत्र विचरते रहने पर भी इस संसार में उसे कहीं भी भय नहीं होता, वह अपमृत्यु के वश में नहीं पड़ता और देह त्यागने के अनंतर मोक्ष प्राप्त कर लेता है। अतः कालीन के जानकार।
इसका परिहार करके ही सप्तशती का पाठ आरंभ करें। जो ऐसा नहीं करता उसका नाश हो जाता है। इसीलिए कीलक और निष्कीलन का ज्ञान प्राप्त करने पर ही यह स्त्रोत निर्दोष होता है और विद्या विद्वान पुरुष इस निर्दोष स्त्रोत का ही पाठ आरंभ करते हैं। स्त्रियों में जो कुछ भी सौभाग्य आदि दृष्टिगोचर होता है वह सब देवी के प्रसाद का ही फल है। अतः इस कल्याणमय स्त्रोत का सदा जप करना चाहिए। इस स्त्रोत का मंद स्वरूप से पाठ करने पर स्वल्प फल की प्राप्ति होती है और उच्च स्वर से पाठ करने पर फुल फल की सिद्धि होती है। अतः उच्च स्वर से ही इसका पाठ आरंभ करना चाहिए। जिनके प्रसाद से ऐश्वर्य, सौभाग्य, आरोग्य, संपत्ति, शत्रुनाश तथा परम मोक्ष की भी सिद्धि होती है, उस कल्याणमयी जगदम्बा की स्तुति मनुष्य क्यों नहीं करते। यह कीलक स्त्रोत संपूर्ण होता है। इसके अनंतर रात्रि सूत्र का भी पाठ करना उचित माना जाता है। पाठ के आरंभ में रात्रि सूत्र और अंत में देवी सूक्त के पाठ की विधि है। मारीच कल्प का वचन है, रात्रि सूक्तम पठे दादो मध्ये ससप्तिस्तम प्रांते तु पठनीयम वै देवी सूक्ति मिति क्रमः। रात्रि सूक्त के बाद विनियोग, न्यास और ध्यान पूर्वक नरवाण मंत्र का जप करके सप्तशती का पाठ आरंभ करना चाहिए। पाठ के अंत में पुनः विधि पूर्वक नरवाण मंत्र का जप करके देवी सूक्ति का तथा तीनों रहस्यों का पाठ करना उचित है। कोई कोई नरवान जप के बाद रात्रि सूक्त का पाठ बतलाते हैं तथा अंत में भी देवी सूक्त के बाद नरवान जप का औचित्य प्रतिपादन करते हैं, किंतु यह ठीक नहीं है। चिदम्बर संहिता में कहा है, मध्ये नरवाण पुंटिता कृत्वा स्तोत्रम सदाभ्यसेत, अर्थात सप्तशती का पाठ बीच में हो और आदि अंत में नरवान जप से उसे संपुटित कर दिया जाए। डामर तंत्र में यह बात अधिक स्पष्ट कर दी गई है। सतमादो सतम चांते जपन मंत्रम नरवाणकम चंडिके सप्तसंति मध्य संपुट यमुध्यात, अर्थात आदि और अंत में सौ सौ बार नरवान मंत्र का जप करें और मध्य में सप्तशती दुर्गा का पाठ करें, यह संपुट कहा गया है। यदि आदि अंत में रात्रि सूक्त और देव देवी सूक्त का पाठ हो और उससे पहले और अंत में नरवाण जप हो, तब तो यह पाठ नरवान संपुटित नहीं कहला सकता, क्योंकि जिससे संपुट हो उसके मध्य में अन्य प्रकार के मंत्र का प्रवेश नहीं होना चाहिए। यदि बीच में रात्रि सूक्त और देवी सूक्त रहेंगे तो वह पाठ उन्हीं से संपुटित कहलाएगा। ऐसी दशा में डामर तंत्र आदि के वचनों से स्पष्ट ही विरोध होगा। अतः पहले रात्रि सूक्त, फिर नरवान जप, फिर न्यास पूर्वक सप्तशती पाठ, फिर विधिवत नरवान जप, फिर क्रमशः देवी सूक्त एवं रहस्य त्रय का पाठ, यही क्रम ठीक है। रात्रि सूक्त भी दो प्रकार के हैं, वैदिक और तांत्रिक। वैदिक रात्रि सूक्त ऋग्देव की आठ ऋचाएं हैं और तांत्रिक तो दुर्गा सप्तशती के प्रथमोध्याय में ही हैं। यहाँ दोनों दिए जाते हैं। रात्रि देवता के प्रतिपादक सूत्र को रात्रि सूक्त कहते हैं। यह रात्रि देवी दो प्रकार की है, एक जीवरात्रि और दूसरी ईश्वरात्रि। जीवरात्रि वही है जिसमें प्रतिदिन जगत के साधारण जीवों का व्यवहार लुप्त होता है। दूसरी ईश्वरात्रि वह है जिसमें ईश्वर के जगत रूप व्यवहार का लोप होता है, उसी को काल रात्रि या महाप्रलय रात्रि कहते हैं। उस समय केवल ब्रह्म और उनकी माया शक्ति, जिसे अव्यक्त प्रकृति कहते हैं, शेष रहती है। इसकी अधिष्ठात्री देवी भुवनेश्वरी है। रात्रि सूक्त से उन्हीं का स्तवन होता है। अथ वेदोक्त रात्रि सूत्र ओम रात्रि इत्यादि आठ ऋचाओं वाले सूक्त के कुशिक सौभर रात्रि अथवा भारद्वाज ऋषि हैं, रात्रि देवता हैं। गायत्री छंद है। देवी महात्म के पाठ का इसका विनियोग किया जाता है। महत्ववादी रूप व्यापक इंद्रियों से सब देशों में समस्त वस्तुओं को प्रकाशित करने वाली ये रात्रि रूपा देवी अपने उत्पन्न किए हुए जगत के जीवों के शुभा शुभ कर्मों को विशेष रूप से देखती हैं और उनके अनुरूप फल की व्यवस्था करने के लिए समस्त विभूतियों को धारण करती हैं। ये देवी अमर हैं और संपूर्ण विश्व की नीचे फैलने वाली लता आदि को तथा ऊपर बढ़ने वाली वृक्षों को भी व्याप्त करके स्थित हैं। इतना ही नहीं, ये ज्ञानमयी ज्योति से जीवों के अज्ञान अंधकार का नाश कर देती हैं। पराच्छिन्न रूपी रात्रि देवी आकार अपनी बहन ब्रह्म विद्यामयी उषा देवी को प्रकट करती हैं, जिससे अविद्यामय अंधकार स्वतः नष्ट हो जाता है। वे रात्रि देवी इस समय मुझ पर प्रसन्न हो, जिनके आने पर हम लोग अपने घरों में सुख से सोते हैं, ठीक वैसे ही जैसे रात्रि के समय पक्षी वृक्षों पर बनाए हुए अपने घोंसलों में सुखपूर्वक शयन करते हैं, उस प्रकार करुणामयी रात्रि देवी के अंग में संपूर्ण ग्रामवासी मनुष्य, पैरों से चलने वाले गाय, घोड़े आदि पशु पंखों से उड़ने वाले पक्षी एवं पतंग आदि किसी प्रयोजन से यात्रा करने वाले पथिक और बाज आदि भी सुखपूर्वक होते हैं। हे रात्रिमयी छिच्छभक्ति, तुम कृपा करके वासनामयी वृकी तथा पापमय वृक को हमसे अलग करो। काम आदि तस्कर समुदाय को भी दूर हटाओ। तदंतर हमारे लिए सुखपूर्वक तरने योग्य जाओ, मोक्षदायिनी एवं कल्याणकारिणी बन जाओ। हे उषा, हे रात्रि की अधिष्ठात्री देवी, सब ओर फैला हुआ वह ज्ञानमय काला अंधकार मेरे निकट आ पहुंचा है। तुम इसे ऋण की भांति दूर करो, जैसे धन देकर अपने भक्तों के ऋण हो जाती हैं, उसी प्रकार ज्ञान ज्ञान देकर इस अज्ञान को भी हटा दो। हे रात्रि देवी, तुम दूध देने वाली गौ के समान हो। मैं तुम्हारे समीप स्तुति आदि से तुम्हें अपने अनुकूल करता हूं। परम व्योम स्वरूप परमात्मा की पुत्री, तुम्हारी कृपा से मैं काम आदि शत्रुओं को जीत चुका हूं। तुम स्तोम की भांति मेरे इस हविष्य हविष्य को भी ग्रहण करो। अथ तंत्रोक्त रात्रि सूक्त, जो इस विश्व की अधीश्वरी, जगत को धारण करने वाली, संसार का पालन और संहार करने वाली तेजह स्वरूप भगवान विष्णु की अनुपम शक्ति है, उन्हीं भगवती निद्रा देवी की भगवान ब्रह्मा स्तुति करने लगे। ब्रह्मा जी ने कहा, देवी तुम ही स्वाहा, तुम ही स्वाहा और तुम ही वसटकर हो। स्वर भी तुम्हारे ही स्वरूप हैं, तुम ही जीवनदायिनी सुधा हो। नित्य अक्षर प्रणव के में आकार, उकार, मकार, इन तीन मात्राओं के रूप में तुम ही स्थित हो तथा इन तीन मात्राओं के अतिरिक्त जो बिंदु रूपा नित्य अर्ध मात्रा है, जिसका विशेष रूप से उच्चारण नहीं किया जा सकता, वह भी तुम ही हो। देवी, तुम ही संध्या, सावित्री तथा परम जननी हो। देवी, तुम ही इस विश्व ब्रह्मांड को धारण करती हो, तुमसे ही इस जगत की सृष्टि होती है, तुम ही से इसका पालन होता है और सदा तुम ही कल्प के अंत में सबको अपना ग्रास बना लेती हो। जगन्मयी देवी, इस जगत की उत्पत्ति के समय तुम सृष्टि रूपा हो, पालन काल में स्थिति रूपा हो तथा कल्पांत के समय संहार रूप धारण करने वाली हो। तुम ही महाविद्या, महामाया, महामेधा, महास्मृति, महामोह रूपा, महादेवी और महासुरी हो। तुम ही तीनों गुणों को उत्पन्न करने वाली सबकी प्रकृति हो। भयंकर कालरात्रि, महारात्रि और मोहरात्रि भी तुम ही हो। तुम ही श्रृंग, तुम ही ईश्वरी, तुम ही हिंग और तुम ही बोध स्वरूपा बुद्धि हो। लज्जा, पुष्टि, तुष्टि, शांति और क्षमा भी तुम ही हो। तुम खड़ग धारिणी, शूल धारिणी, घोर रूपा तथा गदा, चक्र, शंख और धनुष करने वाली हो। वाण, भुषुंडी और परधि, परिध ये भी तुम्हारे अस्त्र हैं। तुम सौम्य और सौम्यतर हो। इतना ही नहीं, जितने भी सौम्य और सुंदर पदार्थ हैं उन सब की अपेक्षा तुम अत्यधिक सुंदरी हो। पर और अपर सबसे परे रहने वाली परमेश्वरी तुम ही हो। सर्वस्व रूप ए देवी, कहीं भी सत असत रूप जो कुछ वस्तुएं हैं और उन सब की जो शक्ति है वह तुम ही हो। ऐसी अवस्था में तुम्हारी स्तुति क्या हो सकती है? जो इस जगत की सृष्टि, पालन और संहार करते हैं, उन भगवान को भी जब तुमने निद्रा के अधीन कर दिया है, तब तुम्हारी स्तुति करने में यहाँ कौन समर्थ हो सकता है? मुझको भगवान शंकर को तथा भगवान विष्णु को भी तुमने ही शरीर धारण कराया है, अतः तुम्हारी स्तुति करने की शक्ति किसमें है? देवी, तुम तो अपने इस उदार प्रभावों से ही प्रशंसित हो। ये जो दोनों दुर्सर्ध असुर मधु और कैटभ हैं, इनको मोह में डाल दो और जगदीश्वर भगवान विष्णु को शीघ्र ही जगा दो। साथ ही इनके भीतर इन दोनों महान असुरों को मार डालने की बुद्धि उत्पन्न कर दो। इस तरह से तंत्रोक्त रा, रात्रि सूक्त समाप्त होता है। अब हम श्री देव्य अर्थ शीर्ष कर रहे हैं। ओम। सभी देवता देवी के समीप गए और नम्रता से पूछने लगे, हे महादेवी, तुम कौन हो? उसने कहा, मैं ब्रह्म स्वरूप हूँ। मुझसे प्रकृति, पुरुषात्मक सद्रूप और असद्रूप जगत उत्पन्न हुआ है। मैं आनंद और आनंद रूपा हूँ। मैं विज्ञान और अब अविज्ञान रूपा हूँ। अवश्य जानने योग्य ब्रह्म और अब्रह्म भी मैं ही हूँ। पंजीकृत और अपंजीकृत महाभूत मैं ही हूँ। यह सारा दृश्य जगत में ही है। वेद और अवेद मैं ही हूँ। विद्या और अविद्या भी मैं हूँ। अजा और अनजा प्रकृति और उनसे भिन्न भी मैं हूँ। नीच ऊपर अगल बगल भी मैं ही हूँ। मैं रुद्रों और वसुओं के रूप में संचार करती हूँ। मैं आदित्यों और विश्व देवों के रूपों में फिरा करती हूँ। मैं मित्र और वरुण दोनों का इंद्र और अंगिका और दोनों अश्वनी कुमारों का भरण पोषण करती हूँ। मैं सो सोम, त्वष्टा, पुषा और भग को धारण करती हूँ। त्रैलोक त्रैलोक्य को आक्रांत करने के लिए वितीर्ण पादक्षेप करने वाले विष्णु, ब्रह्मदेव और प्रजापति को मैं ही धारण करती हूँ। देवों को उत्तम हवि पहुँचाने वाले और सोम रस निकालने वाले यजमान के लिए हविर्भाव से युक्त धन धारण करती हूँ। मैं संपूर्ण जगत की ईश्वरी उपासकों को धन देने वाली ब्रह्म रूप और यज्ञों में यजन करने वाले योग्य देवों में मुख्य हूँ। मैं आत्मस्वरूप पर आकाश आदि निर्माण करती हूँ। मेरा स्थान आत्मस्वरूप को धारण करने वाली बुद्धि वृत्ति में है। जो इस प्रकार जानता है वह देवी सम्मति लाभ करता है। तब उन देवों ने कहा, देवी को नमस्कार है। बड़ों बड़े बड़ों को अपने अपने कर्तव्य में प्रवृत्त करने वाली कल्याण करती को सदा नमस्कार है। गुण साम्यावस्था रूपिणी मंगलमयी देवी को नमस्कार है। नियम युक्त होकर हम उन्हें प्रणाम करते हैं। उन अग्नि के से वर्ण वाली ज्ञान के जग जगमगाने वाली दीप्तिमयी कर्म फल प्राप्ति के हेतु सेवन की जाने वाली दुर्गा देवी की हम शरण में हैं। असुरों का नाश करने वाली देवी तुम्हें नमस्कार है। प्राण रूप देवों ने जिस प्रकाशमान वैखरी वाणी को उत्पन्न किया है उसे अनेक प्रकार के वाणी बोलते हैं। वह कामधेनु तुल्य आनंददायक और अन्न तथा बल देने वाली वाग रूपिणी भगवती उत्तम स्तुति से संतुष्ट होकर हमारे समीप आए। काल का भी नाश करने वाली वेदों द्वारा स्तुत हुई विष्णु शक्ति, स्कंद माता शिव शक्ति, सरस्वती ब्रह्म शक्ति, देव माता अदिति और दक्ष कन्या सती, पाप नाशनी कल्याण कारिणी भगवती को हम प्रणाम करते हैं। हम महालक्ष्मी को जानते हैं और उन सर्वशक्ति रूपिणी का ही ध्यान करते हैं। हम वह देवी इस विषय में ज्ञान ध्यान में प्रवृत्त करें। हे दक्ष, आपकी जो कन्या अदिति है वे प्रसूता हुई और उनके मृत्यु रहित कल्याणमय देव उत्पन्न हुए। काम, योनि, यमल, कमला, व्रज प्राणी, इंद्र, गुहा, वर्ण, मातर मातरिस्वा, वायु, अभ्र, इंद्र, पुनः गुहा, श, क, ल, वर्ण और माया, यह सर्वात्मिका जगन्माता का मूल विद्या है और वह ब्रह्म रूपिणी है। शिव शक्त भेद रूपा, ब्रह्म विष्णु शिवात्मिका, सरस्वती लक्ष्मी गौरी रूपा, अशुद्ध मिश्र शुद्धोपासनात्मिका, समर रसीभूत शिव शक्तात्मक ब्रह्म स्वरूप का निर्विकल्प ज्ञान देने वाली सर्वतत्वमिका महात्रिपुर सुंदरी, यही इस मंत्र का भावार्थ है। यह मंत्र सब मंत्रों का मुकुटमणि है और मंत्र शास्त्र में पंचदर्शी आदि श्री विद्या के नाम से प्रसिद्ध है। इसके छह प्रकार के अर्थ अर्थात भावार्थ, वाच्यार्थ, संप्रदायार्थ, लौकिकार्थ, रहस्यार्थ और तत्वार्थ नित्य षोडशी कारणम ग्रंथ में बताए गए हैं। इसी प्रकार वीरवराहस्य रहस्य आदि ग्रंथों में इसके और भी अनेक अर्थ दिखाए गए हैं। श्रुति में ये मंत्र इस प्रकार से अर्थात कचित स्वरूपोचार, कचित लक्षणा और लक्षित लक्षणा से कहीं वर्ण के पृथक पृथक अवयव दर्शाकर जानबूझकर विशृंखल रूप से कहे गए हैं। इससे यह मालूम होगा कि ये मंत्र कितने गोपनीय और महत्वपूर्ण हैं। ये परमात्मा की शक्ति है, ये विश्व मोहिना है, पास, अंकुश, धनुष और बाण धारण करने वाली है। ये श्री महाविद्या है, जो ऐसा जानता है वह शोक को पार कर जाता है। भगवती तुम्हें नमस्कार है, माता सब प्रकार से हमारी रक्षा करो। मंत्र दृष्टा ऋषि कहते हैं, वही ये अष्ट वसु हैं, वही ये एकादश रुद्र हैं, वही ये द्वादश आदित्य हैं, वही ये सोमपान करने वाले और सोमपान न करने वाले विश्वदेव हैं, वही ये यातुधान एक प्रकार के राक्षस, असुर, राक्षस, पिशाच, यक्ष और सिद्ध हैं, वही ये सत्य रज तम है, वही ये ब्रह्म ब्रह्म विष्णु रुद्र रूपिणी है, वही ये प्रजापति इंद्र मनु है, वही ये ग्रह नक्षत्र और तारे हैं, वही कला कलाष्ठी काल रूपिणी है, उन पाप नाश करने वाली भोग मोक्ष देने वाली हैं, अंतर अंतरहित विद्यास्थिदात्री निर्दोष शरण लेने योग्य कल्याण दात्री और मंगल रूपिणी देवी को सदा प्रणाम करते हैं। वियत आकाश तथा ये कार को युक्त वितिहोत्र अग्नि सहित अर्धचंद्र से अलंकृत जो देवी का बीज है वह सब मनोरथन पूर्ण करने वाला है। इस प्रकार इस एकाक्षर ब्रह्म हिंग का ऐसे यति ध्यान करते हैं जिनका चित्त शुद्ध है, जो निरसित या आनंद पूर्ण और ज्ञान के सागर हैं। यह मंत्र देवी प्रणव माना जाता है। ओंकार के समान ही यह प्रणव भी व्यापक अर्थ में भरा हुआ है। संक्षेप में इसका अर्थ इस इच्छा ज्ञान क्रिया धार अद्वैत अखंड सचिदानंद समरसीभूत शिव शक्ति स्फुरन है। वाणी माया ब्रह्मसु काम, इसके आगे छठा व्यंजन अर्थात च, वही वक्त अर्थात आकार से युक्त सूर्य अवाम स्रोत दक्षिण कर्ण और बिंदु अर्थात अनुस्वार से युक्त टंकार से तीसरा ड, वही नारायण अर्थात आ से मिश्र वायु, वही अधर अर्थात ये से युक्त य और विच्चे। यह नरवाण मंत्र उपासकों को आनंद और ब्रह्म सायुज्य देने वाला है। इस मंत्र का अर्थ है चिर चित स्वरूपिणी महासरस्वती, हे सद सद्रूपिणी महालक्ष्मी, हे आनंद रूपिणी महालक्ष्मी, ब्रह्म विद्या पाने के लिए हम सब समय तुम्हारा ध्यान करते हैं। हे महाकाली महालक्ष्मी महासरस्वती रूपिणी चंडिके, तुम्हें नमस्कार है। अविद्यारूप रज्जु की दृढ़ ग्रंथि को खोलकर मुझे मुक्त करो। हत कमल में मध्य में रहने वाली प्रातःकालीन सूर्य के समान प्रभाव वाली पास और अंकुश धारण करने वाली मनोहर रूप वाली वरद और अभय मुद्रा धारण किए हुए हाथों वाली तीन नेत्रों से युक्त रक्त वस्त्र परिधान करने वाली और कामधेनु के समान भक्तों के मनोरथ पूर्ण करने वाला देवी को मैं भजता हूँ। महाभय का नाश करने वाली, महासंकट को शांत करने वाली और महान करुणा की साक्षात मूर्ति तुम महादेवी को मैं नमस्कार करता हूँ, जिसका स्वरूप ब्रह्मादिक नहीं जानते, इसीलिए जिसे अज्ञा कहते हैं, जिसका अंत नहीं मिलता इसलिए इसे अनंता कहते हैं, जिसका लक्ष्य दिख नहीं पड़ता इसीलिए इसे अलक्ष्या कहते हैं, जिसका जन्म समझ में नहीं आता इसलिए इसे अजा कहते हैं, जो अकेली ही सर्वत्र है इसीलिए इसे एका कहते हैं, जो अकेली ही विश्व रूप में सजी हुई है इसलिए इसे नायिका कहते हैं। वह इसीलिए अज्ञा, अनंता, अलक्ष्या, अजा, एका और नायिका कहलाती है। सब मंत्रों में मातृका मूलाक्षर रूप से रहने वाली, शब्दों में ज्ञान अर्थ रूप से रहने वाली, ज्ञानों में चिन्ह चिन्मय तिता, शून्यों में शून्य साक्षिणी तथा जिनसे और कुछ भी श्रेष्ठ नहीं है वे दुर्गा के नाम से प्रसिद्ध हैं। उन दुर्विज्ञ दुरा चार नाशक और संसार सागर से तारने वाली दुर्गा देवी को संसार से डरा हुआ मैं नमस्कार करता हूं। इस अर्थ और शीर्ष का जो अध्ययन करता है उसे पांचों अर्थ अर्थवर्ष शीर्षों के जप का फल प्राप्त होता है। इस अथर्व शीर्ष को न जानकर जो प्रतिमा स्थापन करता है वह सैकड़ों लाख जप करके भी आचार्य सिद्धि नहीं प्राप्त करता। अष्टोत्तर शत 108 बार जप इत्यादि इसकी पुरस्चरण विधि है। जो इसका 10 बार पाठ करता है वह इसी क्षण पापों से मुक्त हो जाता है और महादेवी के प्रसाद से बड़े दुस्तर संकटों को पार कर जाता है। इसका सायंकाल में अध्ययन करने वाला दिन में किए हुए पापों का नाश करता है। प्रातः काल में अध्ययन करने वाला रात्रि में किए हुए पापों का नाश करता है। दोनों समय अध्ययन करने वाला निष्पाप हो जाता है। मध्य रात्रि में तुरीय संध्या के समय जप करने से वाक सिद्धि प्राप्त होती है। नई प्रतिमा पर जप करने से देवता सानिध्य प्राप्त होता है। प्राण प्रतिष्ठा के समय जप करने से प्राणों की प्रतिष्ठा होती है। भौमाश्विनी अमृत सिद्धि योग में महादेवी की सानिधि में जप करने से महामृत्यु से तर जाता है। जो इस प्रकार जानता है वह वह महामृत्यु से तर जाता है। इस प्रकार यह अविद्यानाशिनी ब्रह्म विद्या है। अथ नरवाण विधि। इस प्रकार रात्रि सूक्त और दिव्य वर्ष शीस का पाठ करने के पश्चात इस रूप से नरवान मंत्र के विनियोग, न्यास और ध्यान आदि करना चाहिए। श्री गणपति विजर्यति ऐसा उच्चारण करने के बाद नरवान मंत्र का वियोग विनियोग इस प्रकार करें। ओम इस नरवाण मंत्र के ब्रह्मा, विष्णु, रुद्र, ऋषि, गायत्री, उष्णिक, अनुष्टपटु छंद, श्री महाकाली, महालक्ष्मी, महासरस्वती देवा, ए बीज हिंग शक्ति क्लिंग कीलक हैं। श्री महाकाली, महालक्ष्मी, महासरस्वती की प्रीति के लिए नरवान मंत्र के जप में इसका विनियोग है। इसे पढ़कर जल गिराएं और इस प्रकार न्यास वाक्यों में से एक एक का उच्चारण करके दाहिने हाथ की अंगुलियों से क्रमशः सिर, मुख, हृदय, गुदा, दोनों चरण और नाभि इस अंग को स्पर्श करें। ऋष्यानिवास करके आप पाठ कर लें। पाठ मैं पढ़ के सुनाता हूं। ब्रह्म विष्णु रुद्र ऋषभ्यो नमः शीर्षः गायत्रुष्णष्टुम छंदोभ्यो नमः मुखे महाकाली महालक्ष्मी महासरस्वती देवाभ्यो नमः हृदय ए बीजाय नमः गुहे हिंग शक्ते नमः पाद्यो क्लिंग कीलकाय नमः नाभ्यो ओम एंग हिंग क्लिंग चामुंडाय विच्चे। इस मूल मंत्र से हाथों की शुद्धि करके कर न्यास करें। करन्यास, करन्यास में हाथ की विभिन्न अंगुलियों, हथेलियों और हाथ के पृष्ठ भाग में मंत्रों का न्यास स्थापन किया जाता है। इसी प्रकार अंग न्यास में हृदयादि अंगों में मंत्रों की स्थापना होती है। मंत्रों को चेतन और मूर्तिमान मानकर उन उन अंगों का नाम लेकर उन मंत्रमय देवताओं का ही स्पर्श और वंदन किया जाता है। ऐसा करने से पाठ या जप करने वाले स्वयं मंत्रमय होकर मंत्र देवताओं द्वारा सर्वथा सुरक्षित हो जाता है। उसके बाहर भीतर की शुद्धि होती है, दिव्य बल प्राप्त होता है और साधना निर्विघ्न पूर्वक पूर्ण तथा परम लाभदायक होती है। ओम यंग अंगुष्ठाभ्यम नमः। दोनों हाथों की तर्जनी अंगुली से दोनों अंगूठों को स्पर्श करें। ओम हिंग तर्जनीभ्याम नमः। दोनों हाथों की अंगूठे से तर्जनी अंगुली को अंगुलियों को स्पर्श करें। ओम क्लिंग मध्यनाभाम, अंगूठों के मध्यमा अंगुली का स्पर्श। ओम चामुंडाय अनामिका नमः, अनामिका अंगुली का स्पर्श। ओम विच्चे कानिष्ठाय काभ्यो नमः, कनिष्ठिका उंगलियों का स्पर्श करें। ओम एम हिंग क्लिंग चामुंडाय विच्चे कर तल कर पृष्ठाभ्यो नमः, हथेलियों और उनके पृष्ठ भागों का परस्पर स्पर्श करें। हृदयान्यास, इनमें दाहिने हाथ की पांचों अंगुलियों से हृदय आदि अंगों का स्पर्श किया जाता है। ओम यम हृदयाय नमः, दाहिने हाथ की पांचों अंगुलियों से हृदय का स्पर्श। ओम हिंग सिर से स्वाहा, सिर का स्पर्श। ओम क्लिंग शिखाय वृष्ट, शिखा का स्पर्श। ओम चामुंडाय कवचाय हुम, दाहिने हाथ की अंगुलियों से बाएं कंधे का और बाएं हाथ की अंगुलियों से दाहिने कंधे का साथ का स्पर्श करें। ओम बिच्चे नेत्राय वसट, दाहिने हाथ की अंगुलियों के अग्रभाग के दोनों नेत्रों और ललाट के मध्य भाग का स्पर्श। ओम एम ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे अस्त्राय फट, यह वाक्य पढ़कर दाहिने हाथ को सिर के ऊपर से बाईं ओर से पीछे की ओर ले जाकर दाहिनी ओर से आगे की ओर ले जाएं और तर्जनी तथा मध्यमा अंगुलियों से हाथ की हथेली पर ताली बजाएं। इस तरह से आप अभ्यास करेंगे तो आपको यह पूरा आ जाएगा। दो तीन दिन आप सुन के करिए, उसके बाद अपने आप आप कर लेंगे। अब मैं अक्षर न्यास बताता हूँ। उसके लिए वाक्यों को जो पढ़ता है वो मैं पढ़ा जाता है वो मैं क्रमशः बताता हूँ। शिखा आदि का दाहिने हाथ की अंगुलियों से स्पर्श करके करना होता। ओम येम नमः शिखायाम, ओम ह्रीं नमः दक्षिणेत्रे, ओम क्लीं नमः वामनेत्रे, ओम चाम नमः दक्षिण कर्णे, ओम मुम नमः वाम कर्णे, ओम डाम नमः दक्षिणास्फुटे, ओम यौम नमः वामनास्फुटे, ओम विम नमः मुखे, ओम चे नमः गृहे। इस प्रकार न्यास करके मूल मंत्र से आठ बार व्यापक दोनों हाथों द्वारा सिर से लेकर पैर तक के सब अंगों का स्पर्श करें। फिर प्रत्येक दिशा में चुटकी बजाते हुए न्यास करें। इसके बाद दिंग न्यास आता है। ओम येम प्राच्ये नमः, ओम येम आग्नेय नमः, ओम हिंग दक्षिणाय नमः, ओम हिंग नत्राक्य नमः, ओम क्लिंग प्रतीच्यय नमः, ओम क्लिंग वाक्य नमः, ओम चामुंडाय उद्यच्य नमः, ओम चामुंडाय अश्चान्य नमः, ओम येम ह्रीं क्लिंग चामुंडाय विच्चे ऊर्ध्वाय नमः, ओम येम ह्रीं क्लिंग चामुंडाय विच्चे भूम्ये नमः। भगवान विष्णु के सौ सो जाने पर मधु और कैटभ को मारने के लिए कमल जन्मा ब्रह्मा जी ने जिनका स्तवन किया था, उस महाकाली देवी का मैं सेवन करता हूँ। वे अपने दस हाथों में खड़ग, चक्र, गदा, वाण, धनुष, परिघ, शूल, भुसुंडी, मस्तक और शंख धारण करती हैं। उनके तीन नेत्र हैं। वे समस्त अंगों में दिव्य आभूषणों से विभूषित हैं। उनके शरीर की कांति नीलमणि के समान है तथा वे दस मुख और दस पैरों से युक्त हैं। मैं कमल के आसन पर बैठी हुई प्रसन्न मुख वाली महिषासुर मर्दिनी भगवती लक्ष्मी का भजन करता हूँ, जो अपने हाथों में अक्षमाला, फरसा, गदा, वाण, वज्र, पद्म, धनुष, कुंडिका, दंड, शक्ति, खड़क, ढाल, शंख, घंटा, मधुपात्र, शूल, पाश और चक्र धारण करती हैं, जो अपने कर कमलों में घंटा, शूल, हल, शंख, मुसल, चक्र, धनुष और वाण वाण धारा धारण करती हैं। शरद ऋतु के शोभा संपन्न चंद्रमा के समान जिनकी मनोहर कांति है, जो तीनों लोकों की आधारभूता और शंभु आदि दैत्यों का नाश करने वाली तथा गौरी के शरीर से जिनका प्रकाट्य हुआ है, उन महासरस्वती देवी का मैं निरंतर भजन करता हूं। फिर ये हिंग अक्षमा मालिकाय नमः। इस मंत्र से माला की पूजा करके प्रार्थना करें। ओम हे महाकाय महामाये माले, तुम सर्वशक्ति माँ सर्वशक्ति स्वरूपिणी हो, तुम्हारे में समस्त चतुर्वेद अधिष्ठित हैं, इसलिए मुझे सिद्धि देने वाले हो। ओम हे माले, मैं तुम्हें दाएं हाथ में ग्रहण करता हूँ, मेरे जप में विघ्नों का नाश करो। जप करते समय किए हुए संकल्पित कार्यों में सिद्धि प्राप्त करने के लिए और मंत्र सिद्धि के लिए मेरे ऊपर प्रसन्न हो। ओम अक्षमालाधिपत्य सुसिद्धि देहि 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 सर्व मंत्र साधिने साध्ये साध्ये सर्वसिद्धिम परिकल्प परिकल्प में स्वाहा। इसके बाद ओम एंग हिंग क्लिंग चामुंडाय विच्चे इस मंत्र का 108 बार जाप करें। और देवी महेश्वरी, तुम गोपनीय से भी गोपनीय वस्तु की रक्षा करने वाली हो, मेरे निवेदन किए हुए इस जप को ग्रहण करो, तुम्हारी कृपा से मुझे सिद्धि प्राप्त हो। इसे पढ़कर देवी के वाम हस्त में जप निवेदन करें। अब मैं सप्तशती न्यास पढ़ने जा रहा हूं। तदंतर सप्तशती के विनियोग, न्यास और ध्यान करने चाहिए। न्यास की प्रणाली पूर्ववत ही है। विनियोग इस प्रकार है। प्रथम, मध्य और उत्तर चरित्रों के क्रमशः ब्रह्मा, विष्णु, रुद्र ऋषि हैं। श्री महाकाली, महालक्ष्मी और महासरस्वती देवता हैं। गायत्री उष्णिक और अनुष्टुप छंद है। नंदा, शाकंभरी और भीमा शक्ति है। रक्तदंतिका दुर्गा और भ्रामरी बीज है। अग्नि, वायु और सूर्य तत्व है। ऋक, यजुः और सामवेद ध्यान है। सकल कामनाओं की सिद्धि के हेतु श्री महाकाली, महालक्ष्मी और महासरस्वती देवता की प्रति के प्रीति के लिए प्रथम, मध्य, उत्तर चरित्र के जप में इसका विनियोग किया जाता है। तुम खड़ग धारणी, शूल धारणी, घोर रूपा तथा गदा, चक्र, शंख, धनुष धारण करने वाली हो। वाण, भुसुंडी और परिघ ये भी तुम्हारे अस्त्र हैं। इतना कहकर दोनों हाथों की तर्जनी अंगुलियों के हाथों अंगूठों का स्पर्श करें। देवी, आप शूल से हमारी रक्षा करें। अंबिके, आप खड़ग से भी हमारी रक्षा करें तथा घंटा का ध्वनि और धनुष की टंकार से भी हम लोगों की रक्षा करें। दोनों हाथों के अंगूठे से दोनों तर्जनी अंगुलियों को स्पर्श करें। चंडिके अथ पूर्व, पश्चिम और दक्षिण दिशा में आप हमारी रक्षा करें तथा ईश्वरी अपने त्रिशूल को घुमाकर आप उत्तर दिशा में भी हमारी रक्षा करें। अंगूठों से मध्यमा अंगुलियों का स्पर्श करें।
तीनों लोकों में आपके जो परम सुंदर रूप और अत्यंत भयंकर रूप विचरते रहते हैं, उसके द्वारा भी आप हमारी तथा इस भूलोक की रक्षा करें। अनामिका अंगुलियों का स्पर्श करें। अंबिके, आपके कर कमलों में शोभा पाने वाले खड़ग, शूल और गदा आदि जो जो अस्त्र हों, उन सब के द्वारा आप सब ओर से हम लोगों की रक्षा करें। कनिष्ठ का अंगुलियों का स्पर्श करें। सर्वस्वरूपा सर्वेश्वरी तथा सब प्रकार की शक्तियों के संपन्न दिव्य रूपा दुर्गे देवी, सब भयों से हमारी रक्षा करो। तुम्हें नमस्कार है। हथेलियों और उसके पृष्ठ भागों का स्पर्श करें। तुम खड़ग धारिणी, शूल धारिणी, घोर रूपा दाहिने हाथे हाथ की पांचों अंगुलियों से हृदय स्पर्श करें। देवी, आप शूल से हमारी रक्षा करें। इतना कहकर सिर का स्पर्श करें। चंडिके, पूर्व पश्चिम इतना कहकर शिखा का स्पर्श करें। आपके जो परम सुंदर रूप दाहिने हाथ का अंगुलियों से, बाएं हाथ का बाएं हाथ की अंगुलियों से दाहिने कंधे का साथ ही स्पर्श करें। खड़ग, शूल और गदा कहकर दाहिने हाथ की अंगुलियों के अग्रभाग से दोनों नेत्रों और ललाट के मध्य भाग का स्पर्श करें। सर्व सर्वस्वरूपा सर्वेश्वरी कहकर दाहिने हाथ को सिर के ऊपर से बाईं ओर से पीछे की ओर ले जाकर दाहिने ओर के आगे की ओर ले आएं और तर्जनी तथा मध्यमा उंगलियों से बाएं हाथ की उंगली पर ताली बजाएं। ध्यान, मैं तीन नेत्रों वाली दुर्गा देवी का ध्यान करता हूँ। उनके श्री अंगों की प्रभा बिजली के समान है। वे सिंह के कंधे पर बैठी भयंकर प्रतीत होती हैं। हाथों में तलवार और ढाल लिए अनेक कन्याएं उनकी सेवा में खड़ी हैं। वे अनेक हाथों में चक्र, गदा, तलवार, ढाल, बाण, धनुष, पास और तर्जनी मुद्रा धारण किए हुए हैं। उनका स्वरूप अग्निमय है तथा वे माथे पर चंद्रमा का मुकुट धारण करती हैं। इसके बाद प्रथम चरित्र का विनियोग और ध्यान करके मार्कंडे जी बोले, सप्तशती का पाठ आरंभ करें। प्रत्येक चरित्र का विनियोग तथा प्रत्येक अध्याय के आरंभ में ध्यान भी दे दिया गया है। पाठ प्रेम पूर्वक भगवती का ध्यान करते हुए करना है। मीठा उत्तम स्वर, अक्षरों का स्पष्ट उच्चारण, पदों का विभाग स्वर, धीरे धीरे बोलना, यह सब हमारे लिए जरूरी होते हैं। जो पाठ करते समय राग पूर्वक गाता, उच्चारण में जल्दीबाजी करता, सिर हिलाता, अपने हाथ से लिखी हुई पुस्तक पर पाठ करता और अधूरा ही पाठ करता, वह पाठ करने वालों में अधम माना जा गया है। जब तक अध्याय की पूर्ति ना हो तब तक बीच में पाठ बंद न करें। यदि प्रमादवश अध्याय के बीच में पाठ का विराम हो जाए तो पुनः प्रति बार पूरे अध्याय का पाठ करें। अज्ञानवश पुस्तक हाथ में लेकर पाठ करने का फल आधा ही होता है। स्त्रोत का पाठ मानसिक नहीं, वाचिक होना चाहिए। वाणी से उसका स्पष्ट उच्चारण ही उत्तम माना गया है। बहुत जोर जोर से बोलना तथा पाठ में उतावली करना वर्जित है। यत्न पूर्वक शुद्ध एवं अस्थिर चित्त से पाठ करना चाहिए। अपने हाथ से लिखे हुए अथवा ब्राह्मणेतर पुस्तक के लिखे हुए स्त्रोत का पाठ न करें। अध्याय समाप्त होने पर इति वध अध्याय तथा समाप्त शब्द का उच्चारण हमें नहीं करना चाहिए। अब हम इस वीडियो के मुख्य हिस्सा में आ चुके हैं, यानी कि अब मैं अध्याय प्रारंभ करने जा रहा हूं। देखते हैं कितना अध्याय माँ दुर्गा पूरा करवा देती हैं। अथ दुर्गा सप्तशती पहला अध्याय मैं आरंभ करने जा रहा हूं। मेधा ऋषि का राजा सुरथ और समाधि को भगवती की महिमा बताते हुए मधु कैटभ वध का यहाँ प्रसंग सुनाया गया है, जो कि विनियोग से शुरू होता है। ओम प्रथम चरित्र के ब्रह्मा ऋषि, महाकाली देवता, गायत्री छंद, नंदा शक्ति, रक्तदंतिका बीज, अग्नि तत्व और ऋग्देव ऋग्वेद स्वरूप है। महाकाली देवता की प्रसन्नता के लिए प्रथम चरित्र के जप में विनियोग किया जाता है। ध्यान, भगवान विष्णु के सो जाने पर मधु और कैटभ को मारने के लिए कमल जन्मा ब्रह्मा जी ने जिनका स्तवन किया था, उन महाकाली देवी का मैं सेवन करता हूं। या आप महिला हैं तो करती हूं बोल सकते हैं। वे अपने दस हाथों में खड़ग, चक्र, गदा, वाण, धनुष, परिघ, शूल, भुषुंडी, मस्तक और शंख धारण करती हैं। उनके तीन नेत्र हैं। वे समस्त अंगों में दिव्य आभूषणों से विभूषित हैं। उनके शरीर की कांति नीलमणि के समान है तथा वे दस मुख और दस पैरों से युक्त हैं। ओम चंडी देवी को नमस्कार है। मार्कंडे जी बोले, सूर्य के पुत्र सावर्णी जो आठवें मनु कहे जाते हैं, उनकी उत्पत्ति की कथा विस्तार पूर्वक कहता हूं, सुनो। सूर्य कुमार महाभाग सावर्णी महाभगवती महामाया के अनुग्रह से जिस प्रकार मनवंतर के स्वामी हुए, वही प्रसंग सुनाता हूं। पूर्व काल की बात है, स्वरोचिस मानवंतर में सुरथ नाम के एक राजा थे जो चैत्र वंश में उत्पन्न हुए थे। उनका समस्त भूमंडल पर अधिकार था। वे प्रजा का अपने ओर से पुत्रों की भांति धर्मपूर्वक पालन करते थे। तो भी उस समय कोला विध्वंस विध्वंसी नाम के क्षत्रिय उनके शत्रु हो गए। राजा सुरथ की दंडनीति बड़ी प्रबल थी। उनका शत्रुओं के साथ संग्राम हुआ। यद्यपि कोला विध्वंसी संख्या में कम थे तो भी राजा सुरथ युद्ध में परा उनसे परास्त हो गए।
तब वे युद्ध भूमि से अपने नगर को लौट आए और केवल अपने देश के राजा होकर रहने लगे। समूची पृथ्वी से अब उनका अधिकार जाता रहा, किंतु वहां भी उन प्रबल शत्रुओं ने उस समय महाभाग राजा सूरथ पर आक्रमण कर दिया। राजा का बल छिन्न हो चला था, इसीलिए उनके दुष्ट बलवान एवं दुरात्मा मंत्रियों ने वहां उनकी राजधानी में भी राजकीय सेना और खजाने को हथिया लिया। सूरथ का प्रभुत्व नष्ट हो चुका था, इसीलिए वे शिकार खेलने के बहाने घोड़े पर सवार हो वहां से अकेले ही एक घने जंगल में चले गए। वहां उन्होंने विप्रवर मेधा मुनि का आश्रम देखा। वहां कितने ही हिंसक जीव अपनी स्वाभाविक हिंसा वृत्ति छोड़कर परम शांत भाव से रहते थे। मुनि के बहुत से शिष्य उस वन की शोभा बढ़ा रहे थे। वहां जाने पर मुनि ने उनका सत्कार किया और वे मुनि श्रेष्ठ के आश्रम पर इधर उधर विचरते हुए कुछ काल तक रहे। फिर ममता के आकृष्ट चित्त होकर वहां इस प्रकार चिंता करने लगे, पूर्व काल में मेरे पूर्व पूर्वजों ने जिसका पालन किया था वही नगर आज मुझसे रहित है। पता नहीं मेरे दुराचारी भृत्य गण उसकी धर्मपूर्वक रक्षा करते हैं या नहीं। जो सदा मद की वर्षा करने वाला और सूरवीर था वह मेरा प्रधान हाथी अब शत्रुओं के अधीन होकर न जाने किन भोगों को भोगता होगा। जो लोग मेरी कृपा, धन और भोजन पाने से सदा मेरे पीछे पीछे चलते थे, वे निश्चय ही अब दूसरे राजाओं के अनुसरण करते होंगे। उन अपव्ययी लोगों के द्वारा सदा खर्च होते रहने के कारण अत्यंत कष्ट से जमा किया हुआ मेरा वह खजाना खाली हो जाएगा। ये तथा और कई बातें राजा सुरथ निरंतर सोचते रहते थे। एक दिन उन्होंने वहां विप्रवर मेधा के आश्रम के निकट एक वैश्य को देखा और उससे पूछा, भाई तुम कौन हो? यहाँ तुम्हारे आने का क्या कारण है? तुम क्यों शोकग्रस्त और अनमने से दिखाई देते हो? राजा सुरथ का यह प्रेम पूर्वक कहा हुआ वचन सुनकर वैश्य ने विनीत भाव से उन्हें प्रणाम करके कहा। वैश्य बोला, राजन, मैं धनियों के कुल में उत्पन्न एक वैश्य हूँ। मेरा समाधि है। मेरे दुष्ट स्त्री पुत्रों ने धन के लोभ से मुझे घर से बाहर निकाल दिया है। मैं इस समय धनी स्त्री और पुत्रों से वंचित हूँ। मेरे विश्वसनीय बंधुओं ने मेरा ही धन लेकर मुझे दूर कर दिया, इसलिए दुखी होकर मैं वन में चला आया हूँ। यहाँ रहकर मैं इस बात को नहीं जानता कि मेरे पुत्रों की, स्त्री की और स्वजनों की कुशल है या नहीं। इस समय घर में वे कुशल से रहते हैं अथवा उन्हें कोई कष्ट है, यह मैं नहीं जानता। वे मेरे पुत्र कैसे हैं? क्या वे सदाचारी हैं अथवा दुराचारी हो गए हैं? राजा ने कहा, जिन लोभी स्त्री पुत्र आदि ने धन के कारण तुम्हें घर से निकाल दिया, उनके प्रति तुम्हारे चित्त में इतने स्नेह का बंधन क्यों है? वैश्य बोला, आप मेरे विषय में जैसी बात करते हैं वह सब ठीक है, किंतु क्या करूं, मेरा मन निष्ठुर निष्ठुरता नहीं धारण करता। जिन्होंने धन के लोभ में पड़कर पिता के पति पिता के प्रति स्नेह, पति के प्रति प्रेम तथा आत्मीय जन के प्रति अनुराग रस को तिलांजलि दे मुझे घर से निकाल दिया, उन्हीं के प्रति मेरे हृदय में इतना स्नेह है। महामते, गुणहीन बंधुओं के प्रति मेरे हृदय में इतना स्नेह है। महामते, गुणहीन बंधुओं के प्रति जो मेरा चित्त इस प्रकार प्रेम मग्न हो रहा है, यह क्या है, इस बात को मैं जानकर भी नहीं जान पाता। उसके लिए मैं लंबी सांसें ले रहा हूं और मेरा हृदय अत्यंत दुखित हो रहा है। उन लोगों में प्रेम का सर्वथा भाव है, तो भी उनके प्रति जो मेरा मन निष्ठुर नहीं हो पाता, इसके लिए मैं क्या करूं? मार्कंडे जी कहते हैं, ब्राह्मण, तदंतर राजाओं में श्रेष्ठ सूरथ और वह समाधि नामक वैश्य दोनों साथ साथ मेधा मुनि की सेवा में उपस्थित हुए और उनके साथ यथा योग्य न्यायानुकूल विनयपूर्वक वर्ताव करते बैठे। तत्पश्चात वैश्य और राजा ने कुछ वार्तालाप आरंभ किया। राजा ने कहा, भगवान, मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ, उसे बताइए। मेरा चित्त अपने अधीन न होने के कारण वह बात मेरे मन को बहुत दुखित करती है। जो राज्य मेरे हाथ से चला गया, उसमें और उसके संपूर्ण अंगों में मेरी ममता बनी हुई है। मुनिश्रेष्ठ, यह जानते हुए भी कि वह अब मेरा नहीं है, अज्ञानी की भांति मुझे उसके लिए दुख होता है। यह क्या है? इस इधर यह वैश्य भी घर से अपमानित होकर आया है। इसके पुत्र, स्त्री और भृत्यों ने इसे छोड़ दिया है, स्वजनों ने भी इसका परित्याग कर दिया है, तो भी यह उनके प्रति अत्यंत हार्दिक स्नेह रखता है। इस प्रकार यह तथा मैं दोनों ही बहुत दुखी हैं। जिसमें प्रत्यक्ष दोष देखा गया है, उस विषय के लिए भी हमारे मन में ममता जनित आकर्षण पैदा हो रहा है। महाभाग, हम दोनों समझदार हैं, तो भी हम में जो मोह पैदा हुआ है वह क्या है? विवेक शून्य पुरुष की भांति मुझ में और इसमें भी यह मूढ़ता प्रत्यक्ष दिखाई देती है। ऋषि बोले, महाभाग, विषय मार्ग का ज्ञान सब जीवों को है। इसी विष इस प्रकार विषय भी सबके लिए अलग अलग है। कुछ प्राणी दिन में नहीं देखते और दूसरे रात में नहीं देखते, तथा कुछ जीव ऐसे हैं जो दिन और रात्रि में भी बराबर ही देखते हैं। यह ठीक है कि मनुष्य समझदार होते हैं, किंतु केवल वे ही ऐसे नहीं होते। पशु, पक्षी, मृग आदि सभी प्राणी समझदार होते हैं। मनुष्यों की समझ भी वैसी ही होती है जैसी उन मृग और पक्षियों की होती है, तथा जैसी मनुष्यों की होती है वैसी ही उन मृग, पक्षी आदि की भी होती है। यह तथा अन्य बातें भी प्रायः दोनों में समान ही है। समझ होने पर भी इन पक्षियों को तो देखो, स्वयं भूख से पीड़ित होते हुए भी मोहवश पक्षियों की चोंच में कितने चाव से अन्न दाने डाल रहे हैं। नर श्रेष्ठ, क्या तुम नहीं देखते कि ये मनुष्य समझदार होते हुए भी लोभवश अपने किए हुए उपकार का बदला पाने के लिए पुत्रों की अभिलाषा करते हैं? यद्यपि उन सब में समझ की कमी नहीं है, तथापि वे संसार की स्थिति, जन्म मरण की परंपरा बनाए रखने वाली भगवती महामाया के प्रभाव द्वारा ममतामय भंवर से युक्त मोह के गहरे गर्त में गिराए गए हैं। इसीलिए इसमें आश्चर्य नहीं करना चाहिए। जगदीश्वर भगवान विष्णु की योग निद्रा रूपा जो भगवती महामाया है, उन्हीं से यह यह जगत मोहित हो रहा है। वे भगवती महामाया देवी ज्ञानियों के भी चित्त को बलपूर्वक खींचकर मोह में डाल देती हैं। वे ही इस संपूर्ण चराचर जगत की सृष्टि करती हैं तथा वे ही प्रसन्न होने पर मनुष्यों के मुक्ति के लिए वरदान देती हैं। वे ही पराविद्या संसार बंधन और मोक्ष की हेतुभूता सनातनी देवी तथा संपूर्ण ईश्वरों की भी अधीश्वरी हैं। राजा ने पूछा, भगवान, जिन्हें आप महामाया कहते हैं, वे देवी कौन हैं? ब्राह्मण, उनका अभिवार कैसे हुआ? यथा तथा उनके चरित्र कौन कौन हैं? ब्रह्मवेताओं में श्रेष्ठ महर्षि उन देवी का जैसा प्रभाव हो, जैसा स्वरूप हो और जिस प्रकार प्रादुर्भाव हुआ हो, वह सब मैं आपके मुख से सुनना चाहता हूँ। ऋषि बोले, राजन, वास्तव में तो वे देवी नित्य स्वरूपा ही हैं। संपूर्ण जगत उन्हीं का रूप है तथा उन्होंने समस्त विश्व को व्याप्त कर रखा है। तथापि उनका प्रकाट्य अनेक प्रकार से होता है, वह मुझसे सुनो। तथापि वे नित्य और अजन्मा हैं। तथापि वह देवताओं का कार्य सिद्ध करने के लिए प्रकट होती हैं। उस समय लोक में उत्पन्न हुई कहलाती हैं। कल्प के अंत में जब संपूर्ण जगत एकार्णव में निमग्न हो रहा है और सबके प्रभु भगवान विष्णु शेषनाग की सैया बिछाकर योग निद्रा का आश्रय ले रहे ले सो रहे थे, उस समय उनके कानों के मैल से दो भयंकर असुर उत्पन्न हुए, जो मधु और कैटभ के नाम से विख्यात थे। वे दोनों ब्रह्मा जी का वध करने को तैयार थे। भगवान विष्णु के नाभि कमल में विराजमान प्रजापति ब्रह्मा जी ने जब दोनों भयानक असुरों को अपने पास आया और भगवान को सोया हुआ देखा, तब एकाग्र चित्त होकर उन्होंने भगवान विष्णु को जगाने के लिए उनके नेत्रों में निवास करने वाली योग निद्रा का स्तवन आरंभ किया, जो इस विश्व की अधीश्वरी जगत को धारण करने वाली, संसार का पालन और संहार करने वाली तथा तेजह स्वरूप भगवान विष्णु की अनुपम शक्ति है। इन्हीं भगवती निद्रा देवी का भगवान ब्रह्मा स्तुति करने लगे। ब्रह्मा जी ने कहा, देवी तुम ही स्वाहा, तुम ही स्वधा और तुम ही वसटकर हो, स्वर भी तुम्हारे ही स्वरूप हैं, तुम ही जीवनदायिनी सुधा हो। नित्य अक्षर प्रणव में आकार, उकार, मकार इन तीनों मात्राओं के रूप में तुम ही स्थित हो तथा इन तीन मात्राओं के अतिरिक्त जो बिंदु रूपा नित्य अर्ध मात्रा है जिसका विशेष रूप से उच्चारण नहीं किया जा सकता, वह भी तुम ही हो। देवी तुम ही संध्या सावित्री परम जननी हो। देवी तुम ही इस विश्व ब्रह्मांड को धारण करती हो, तुमसे ही इस जगत की सृष्टि होती है, तुम ही से इसका पालन होता है और सदा तुम ही कल्प के अंत में सबको अपना ग्रास बना लेती हो। जगन्मयी देवी, इस जगत की उत्पत्ति के समय तुम सृष्टि रूपा हो, पालन काल में स्थिति रूपा हो तथा कल्पांत के समय संहार रूप धारण करने वाली हो। तुम ही महाविद्या, महामाया, महामेधा, महास्मृति, महामोह रूपा, महादेवी और महासुरी हो। तुम ही तीनों गुणों को उत्पन्न करने वाली सबकी प्रकृति हो। भयंकर काल रात्रि, महारात्रि और मोह रात्रि भी तुम ही हो। तुम ही श्री, तुम ही ईश्वरी, तुम ही हिंग और तुम ही बुध बोध स्वरूपा बुद्धि हो। लज्जा, पुष्टि, तुष्टि, शांति और क्षमा भी तुम ही हो। तुम खड़ग धारिणी, शूल धारिणी, घोर रूपा तथा गदा, चक्र, शंख और धनुष धारण करने वाली हो। बाण, भुषुंडी और परिघ ये भी तुम्हारे अस्त्र हैं। तुम सौम्य और सौम्यतर हो। इतना ही नहीं, जितने भी सौम्य एवं सुंदर पदार्थ हैं उन सबकी अपेक्षा तुम अत्यधिक सुंदरी हो। पर और अपर सबसे परे रहने वाली परमेश्वरी तुम ही हो। स्वरूप सर्वस्वरूपे देवी, कहीं भी सत असत जो कुछ वस्तुएं हैं और उन सब की जो शक्ति है वह तुम ही हो। ऐसी अवस्था में तुम्हारी स्तुति क्या हो सकती है। इस जगत की सृष्टि, पालन और संहार करते हैं उन भगवान को भी जब तुमने निद्रा के अधीन कर दिया है, तब तुम्हारी स्तुति करने में कौन यहाँ सामर्थ्य हो सकता है? मुझको भगवान शंकर तथा भगवान विष्णु को भी तुमने ही धारण कराया है, अतः तुम्हारी स्तुति करने की शक्ति किसमें है देवी? तुम जो अपने इस उदार प्रभावों से ही प्रशंसित हो, ये जो दोनों दुर्ग दुर्धर्ष असुर मधु और कैटभ हैं, इनको मोह में डाल दो और जगदीश्वर भगवान विष्णु को शीघ्र ही जगा दो। साथ ही इनके भीतर इन दोनों महान असुरों को मार डालने की बुद्धि उत्पन्न कर दो। ऋषि कहते हैं, राजन, जब ब्रह्मा जी ने वहां मधु और कैटभ को मारने के उद्देश्य से भगवान विष्णु को जगाने के लिए तमोगुण की अधिष्ठात्री देवी योग निद्रा की इस प्रकार स्तुति की, तब वे भगवान के नेत्र, मुख, नासिका, बाहु, हृदय और वक्षस्थल से निकलकर अव्यक्त जन्मा ब्रह्मा जी की दृष्टि के समक्ष खड़ी हो गई। योग निद्रा से मुक्त होने पर जगत के स्वामी भगवान जनार्दन उस एक एकार्णव के जल में शेषनाग की सैया से जाग उठे। फिर उन्होंने उन दोनों असुरों को देखा। वे दुरात्मा मधु कैटभ अत्यंत बलवान और पराक्रमी थे और क्रोध से लाल आंखें किए ब्रह्मा जी को खा जाने के लिए उद्योग कर रहे थे। तब भगवान श्री हरि ने उठकर उन दोनों के हाथ पांच हजार वर्षों तक बाहु युद्ध किया। वे दोनों भी अत्यंत बल के कारण उन्मत्त हो रहे थे। इधर महामाया ने भी उन्हें मोह से डाल रखा था, इसीलिए वे भगवान विष्णु से कहने लगे, हम तुम्हारी वीरता से संतुष्ट हैं, तुम हम लोगों से कोई वर मांगो। श्री भगवान बोले, यदि तुम दोनों मुझ पर प्रसन्न हो तो अब मेरे हाथ से मारे जाओ। बस इतना सा ही मैंने वर मांगा है, यहाँ दूसरे किसी वर का क्या लेना है। ऋषि कहते हैं, इस प्रकार धोखे में आ जाने पर जब उन्होंने संपूर्ण जगत में जल ही जल देखा, तब कमल नयन भगवान ने कहा, जहां पृथ्वी जल में डूबी हुई न हो, जहां सूखा स्थान हो, वहीं हमारा वध करो। ऋषि कहते हैं, तब तथास्तु कहकर शंख चक्र गदा धारण करने वाले भगवान ने उन दोनों के मस्तक अपनी जांघ पर रखकर चक्र से काट डाले। इस प्रकार ये देवी महामाया ब्रह्मा जी की स्तुति करने पर स्वयं प्रकट हुई थी। अब पुनः तुमसे उनके प्रभाव का वर्णन करता हूं। इस प्रकार दुर्गा सप्तशती का पहला अध्याय समाप्त होता है। अब मैं दूसरा अध्याय बता रहा हूं, जिसमें कि प्रमुखतः देवताओं के तेज से देवी का प्रादुर्भाव और महिषासुर की सेना की वध का कथा यहाँ वर्णन मिलता है, जो कि विनियोग से प्रारंभ होता है। ओम। मध्यम चरित्र के विष्णु ऋषि, महालक्ष्मी देवता, उष्णिक छंद, शाकंभरी शक्ति, दुर्गा बीज, वायु तत्व और यजुर्वेद स्वरूप है। श्री महालक्ष्मी की प्रसन्नता के लिए मध्यम चरित्र के पाठ में इसका विनियोग है। ध्यान। मैं कमल के आसन पर बैठी हुई प्रसन्न मुख वाली महिषासुर मर्दिनी भगवती महालक्ष्मी का प्रार्थना करता और नारी है तो करती हूँ, जो अपने हाथों में अक्ष माला, फरसा, गदा, वाण, वज्र, पद्म, धनुष, कुंडिका, दंड, शक्ति, खड़क, ढाल, शंख, घंटा, मधु पात्र, शूल, पास और चक्र धारण करती है। ऋषि कहते हैं, पूर्व काल में देवताओं और असुरों में पूरे सौ वर्षों तक घोर संग्राम हुआ था। उसमें असुरों का स्वामी महिषासुर था और संग्राम वर्षों तक हुआ था, जिसमें देवताओं के नायक इंद्र थे। उस युद्ध में देवताओं की सेना महाबली असुरों के परास्त हो गई थी। संपूर्ण देवताओं को जीतकर महिषासुर इंद्र बन बैठा। तब पराजित देवता प्रजापति ब्रह्मा जी को आगे करके उस स्थान पर गए जहां भगवान शंकर और विष्णु विराजमान थे। देवताओं ने महिषासुर के पराक्रम और उनकी पराजय का यथावत वृतांत उन दोनों देवेश्वरों से विस्तार पूर्वक कहकर सुनाए। वे बोले, भगवान, महिषासुर सूर्य, इंद्र, अग्नि, वायु, चंद्रमा, यम, वरुण, अन्य देवताओं के भी अधिकार छीनकर स्वयं ही सबका अधिष्ठाता बना बैठा है। उस दुरात्मा मह महिष ने समस्त देवताओं को स्वर्ग से निकाल दिया है। अब वे मनुष्यों को भांति पृथ्वी पर विचरते हैं। दैत्यों की यह सारी करतूत हमने आप लोगों से कह सुनाई। अब हम आपका ही शरण में आए हैं, उसके वध का कोई उपाय सोचिए। इस प्रकार देवताओं के वचन सुनकर भगवान विष्णु और शिव के दैत्यों पर बड़ा क्रोध किया। उनको मोह तन गया, भौं तन गया और मुंह टेढ़ा हो गया। सब अत्यंत कोप में भरे हुए चक्रपाणि श्री विष्णु के मुख से एक महान तेज प्रकट हुआ। इसी प्रकार ब्रह्मा, शंकर तथा इंद्र आदि अन्यान्य देवताओं के शरीर में भी बड़ा भारी तेज निकला। वह सब मिलकर एक हो गया। महान तेज का वह पुंज जाजल्लोमान पर्वत सा जान पड़ा। देवताओं ने देखा वहां उनकी ज्वाला ज्वालाएं संपूर्ण दिशाओं में व्याप्त हो रही थी। संपूर्ण देवताओं के शरीर से प्रकट हुए उस तेज की कहीं तुलना नहीं थी। एकत्रित होने पर वह एक नारी के रूप में परिणत हो गया और अपने प्रकाश से तीनों लोकों में व्याप्त जान पड़ा।
भगवान शंकर का जो तेज था उससे उस देवी का मुख प्रकट हुआ। यमराज के तेज से उसके सिर पर बाल निकल आए। श्री विष्णु भगवान के तेज से उसकी भुजाएं उत्पन्न हुई। चंद्रमा के तेज से दोनों स्तनों और इंद्र के तेज से मध्य भाग कटी प्रदेश का प्रादुर्भाव हुआ। वरुण के तेज से जंघा और पिंडली और पृथ्वी के तेज से नितंब भाग प्रकट हुआ। ब्रह्मा जी के तेज से दोनों चरण और सूर्य के तेज से उनकी अंगुलियां हुई। वसुओं के तेज से हाथों की अंगुलियां और कुबेर के तेज से नासिका प्रकट हुई। उसी देवी के दांत प्रजापति के तेज से और तीनों नेत्र अग्नि के तेज से प्रकट हुए थे। उसकी भौहें संध्या के और कान वायु के तेज से उत्पन्न हुए थे। इसी प्रकार अन्यान्य देवताओं के तेज से भी उस कल्याणमयी देवी का आविर्भाव हुआ। तदंतर समस्त देवताओं के तेज पुंज से प्रकट हुई देवी को देखकर महिषासुर के सताए हुए देवता बहुत प्रसन्न हुए। पिनाकधारी भगवान शंकर ने अपने शूल से एक शूल निकालकर उन्हें दिया। फिर भगवान विष्णु ने भी अपने चक्र से चक्र उत्पन्न करके भगवती को अर्पण किया। वरुण ने भी शंख भेंट किया। अग्नि ने उन्हें शक्ति दी। वायु ने धनुष और बाण से भरे हुए दो तरकस प्रदान किए। सहस्त्र नेत्रों वाले देवराज इंद्र ने अपने व्रज वज्र से वज्र उत्पन्न करके दिया और ऐरावत हाथी से उतारकर एक घंटा भी प्रदान किया। यमराज ने कालदंड से दंड, वरुण से पास, प्रजापति ने स्फटिकाक्ष की माला और ब्रह्मा जी ने कमंडलू भेंट किया। सूर्य ने देवी के समस्त रोमकूपों में अपनी किरणों का तेज भर दिया। काल ने उन्हें चमकती हुई ढाल और तलवार दी। क्षीर समुद्र ने उज्जवल हार, कभी जीर्ण न होने वाले दो दिव्य वस्त्र भेंट किए। साथ ही उन्होंने दिव्य चूड़ामणि, दो कुंडल, कड़े, उज्जवल अर्धचंद्र, सब बाहुओं के लिए कयूर आदि चरणों के लिए निर्मल नुपुर, गले की सुंदर हंसली और सब अंगुलियों में पहनने के लिए रत्नों की बनी अंगूठियां भी दी। विश्वकर्मा ने उन्हें अत्यंत निर्मल फरसा भेंट किया। साथ ही अनेक प्रकार के अस्त्र अभेद कवच दिए। इनके सिवा मस्तक और वक्ष स्थल पर धारण करने के लिए कभी न कुमलाने वाले कमलों का मालाएं दी। जलधि ने उन्हें सुंदर कमल का फूल भेंट किया। हिमालय ने सवारी के लिए सिंह और भांति भांति के रत्न समर्पित किए। धनाध्यक्ष धनाध्यक्ष कुबेर ने मधु से भरा पान पत्र दिया। संपूर्ण नागों के राजा शेष ने जो इस पृथ्वी को धारण करते हैं उन्हें बहुमूल्य मणियों से विभूषित नागा नागहार भेंट किया।
इसी प्रकार अन्य देवताओं ने भी आभूषण और अस्त्र शस्त्र देकर देवी का सम्मान किया। तत्पश्चात उन्होंने बारंबार अट्टहास पूर्वक उच्च स्वर से गर्जना की। उनके भयंकर नाद से संपूर्ण आकाश गूंज उठा। देवी का यह अत्यंत उच्च स्वर से किया हुआ सिंहनाद कहीं समा न सका। आकाश उसके सामने लघु प्रतीत होने लगा। उससे बड़े जोड़ की प्रतिध्वनि हुई, जिससे संपूर्ण विश्व में हलचल मच गई और समुद्र कांप उठे, पृथ्वी डोलने लगी और समस्त पर्वत हिलने लगे। उस समय देवताओं ने अत्यंत प्रसन्नता के साथ सिंहवाहिनी भवानी से कहा, देवी तुम्हारी जय हो। साथ ही महर्षियों ने भक्ति भाव से विनम्र होकर उसका स्तवन किया। संपूर्ण त्रिलोकी को क्षोभग्रस्त देख दैत्यगण अपनी समस्त सेवा का सेना को कवच आदि से सुसज्जित कर हाथों से हथियार ले सहसा उठकर खड़े हो गए। उस समय महिषासुर ने बड़े क्रोध में आकर कहा, आह, यह क्या हो रहा है? फिर वह संपूर्ण असुरों से घिरकर उस सिंहनाद ओ की ओर लक्ष्य करके दौड़ा और आगे पहुंचकर उसने देवी को देखा जो अपनी प्रभा से तीनों लोकों को प्रकाशित कर रही थी। उनके चरणों से के भार से पृथ्वी दबी जा रही थी। माथे के मुकुट से आकाश में रेखा सी खींच रही थी तथा वे धनुष की टंकार से सातों पातालों को क्षुब्ध किए देती थी। देवी अपनी हजारों भुजाओं से संपूर्ण दिशाओं को आच्छादित कर खड़ी थी। तदंतर उनके साथ दैत्यों को दैत्यों का युद्ध छिड़ गया। नाना प्रकार के अस्त्र शस्त्रों के प्रहार संपूर्ण दिशाएं उदासित होने लगी। चिच्छुर नामक महान असुर महिषासुर का सेना नायक था। वह देवी के साथ युद्ध करने लगा। अन्य दैत्यों की चतुरंगिणी सेना साथ लेकर चामर भी लड़ने लगा। साठ हजार रथियों के साथ आकर उदग्र नामक महादैत्य ने लोहा लिया। एक करोड़ रथियों को लेकर महाहनु नामक दैत्य युद्ध करने लगा। उसके रोए तलवार के समान तीखे थे। वह असीलोमा नामक महादैत्य पांच करोड़ रथी सैनिकों सहित युद्ध में आ डटा। उस युद्ध भूमि में लड़ने लगा। परिवारित नामक राक्षस हाथी सवार और घुड़सवारों के अनेक दलों तथा एक करोड़ रथियों की सेना लेकर युद्ध करने लगा। विडाल नामक दैत्य पांच अरब रथियों से घिरकर लोहा लेने लगा। इनके अतिरिक्त और भी हजारों महादैत्य हाथी और घोड़ों की सेना साथ लेकर देवी के साथ युद्ध करने लगा। स्वयं महिषासुर उस रणभूमि में कोटि कोटि सहस्त्र रथ, हाथी और घोड़ों की सेना से घिरा हुआ खड़ा था। वे दैत्य देवी के साथ तोमर, भिंदीपाल, शक्ति, मूसल, खड़ग, परशु और पटिस आदि अस्त्र शस्त्रों का प्रहार करते हुए युद्ध कर रहे थे। कुछ दैत्य।